Hello everyone, myself R C Dehiwal, senior chemistry faculty CLC Sikar. जैसा कि आपको पहले से पता है कि CLC आपको JEE एडवांस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के वीडियो Solution प्रोवाइड करवा रही है, उसी सीरीज में मैं आगे बात करूंगा। फिजिक्स और मैथ के बाद Chemistry की हम बात कर रहे थे और Chemistry में हम दो यूनिट को ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुके हैं। फर्स्ट यूनिट में हमने लिया था जीओसी, नोमेनक्लेचर, आइसोमेरिज्म और हाइड्रोकार्बन। इस यूनिट से रिलेटेड जितने क्वेश्चन 2016 से 2019 के बीच में आए हुए हैं उनको हम डिस्कस कर चुके हैं। सेकेंड यूनिट में हमने बात की थी halogen derivative, alcohol, phenol, ether और कार्बोनिल कंपाउंड से रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं उनको भी हम डिस्कस कर चुके हैं। आज की जो हमारी यूनिट है वो ऑर्गेनिक का रिमेनिंग पार्ट है और उसमें हमारे पास है carboxylic acid, acid derivative, N containing, polymer, biomolecule और Chemistry in Everyday Life. इन टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन 2016 से 2019 के JEE एडवांस के फर्स्ट और सेकंड पेपर में आए हुए हैं उन क्वेश्चंस की बात हम आज की इस यूनिट में करेंगे। साथ के साथ किसी भी क्वेश्चन के चारों ऑप्शन है उन सभी को ऑप्शन को हम डिस्कस करेंगे और उस कंसेप्ट से रिगार्डिंग जितना कंसेप्ट इर्द गिर्द घूम रहा है, जो क्वेश्चंस उस कंसेप्ट पे और बन रहे हैं उनके बारे में भी बात करेंगे, तो आप ढंग से समझिएगा। तो बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, वो है the major product of the following reaction. आपको एक रिएक्शन दी हुई है और इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट पूछा है। क्वेश्चन आया है JEE एडवांस 2017 में। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये क्वेश्चन किस टॉपिक से बिलोंग कर रहा है। क्वेश्चन बिलोंग कर रहा है N-Containing से और आप देखिए बाईफिनाइल रिंग पे एक तरफ NH2 लगा हुआ है और एक तरफ OH लगा हुआ है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आप इसमें सबसे पहले ये देखें कि जो NaNO2 और HCl है ये रिएक्ट करके बनाएंगे सबसे पहले HNO2, जिसको हम बोलते हैं नाइट्रस एसिड। ओके, इसका नाम है नाइट्रस एसिड। रिएक्शन हुई है 0 डिग्री सेल्सियस पे और one aromatic amine 1 degree aromatic उपस्थित है। तो आप देखें 1 डिग्री एरोमेटिक एमीन की रिएक्शन हम नाइट्रस एसिड से 0 डिग्री सेल्सियस पे करवाते हैं तो रिएक्शन का नाम होता है डाई एजोटाइजेशन। रिएक्शन का नाम है डाई एजोटाइजेशन। तो फर्स्ट रिएक्शन में तो होगा डाई एजोटाइजेशन, मतलब 1 degree aromatic amine diazonium salt में कन्वर्ट हो जाएगी। फिर सेकंड में आपको दिया हुआ है एक्वस NaOH, तो इसकी प्रेजेंस में जो रिएक्शन होगी वो होगी कपलिंग रिएक्शन।
तो यहां आपको दो रिएक्शन से आपको आंसर निकालना है। होपफुली क्वेश्चन का पूछना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन में कौन-कौन सी रिएक्शन इन्वॉल्व हुई है उनको मैं डिस्कस कर चुका हूं। अब मैं इस क्वेश्चन के आंसर की बात करता हूं कि इसको हम सोल्व कैसे करेंगे। ठीक है, तो ये जो चीज है इसको सोल्व करें तो देखें क्वेश्चन को आपको दिया हुआ क्या है। सबसे पहले आपको दिया हुआ है बाइफिनाइल रिंग और इस पे एक तरफ तो यहां तो लगाया हुआ है OH ग्रुप और यहां लगाया हुआ है NH2 ग्रुप, और इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई है NaNO2, सॉरी OH जो है वो यहां लगा हुआ है, तो क्वेश्चंस जो है वो ये वाला है, OH यहां लगा हुआ है और NH2 यहां लगा हुआ है, और इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई है NaNO2 प्लस HCl से, जो कि क्या बनाएगा, नाइट्रस एसिड बनाएगा। रिएक्शन का नाम क्या बोला मैंने, डायजोनियम सॉल्ट। तो NH2 ग्रुप जो है कन्वर्ट हो जाएगा, वो हो जाएगा डायजोनियम सॉल्ट में। तो फर्स्ट रिएजेंट जो है NaNO2 एंड HCl और 0 डिग्री सेल्सियस, रिएक्शन का नाम मैंने बोल दिया है डाइएजोटाइजेशन, उधर डायजोनियम सॉल्ट बन जाएगा। तो पहला जो बना वो ये बना OH और ये N2 plus Cl minus, this is diazonium salt. अब ये जो फर्स्ट रिएजेंट से रिएक्ट करने के बाद ये प्रोडक्ट बना है, सेकंड में आपको दिया हुआ है NaOH कंसंट्रेट। तो सबसे पहले NaOH फिनोल की एसिडिक हाइड्रोजन को रिमूव करेगा और फिनोक्साइड आयन बनाएगा। अब यहां जो रिएक्शन होगी ना वो होगी कपलिंग रिएक्शन। अब कपलिंग रिएक्शन है ना वो है example of aromatic electrophilic substitution का। ये जो है example of aromatic electrophilic substitution का एग्जांपल है कपलिंग रिएक्शन। तो ये जो OH है ये, ये करेगा किसकी तरह बिहेव, इलेक्ट्रोफाइल की तरह, और ये रिंग जो करेगी वो किसकी तरह बिहेव करेगी, न्यूक्लियोफाइल की तरह। अब एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है तो ये जो OH है वो ऑर्थोपेरा डायरेक्टिव ग्रुप है। ऑर्थोपेरा डायरेक्टिव मतलब ये इलेक्ट्रोफाइल इसके ऑर्थोपेरा डायरेक्टिव ग्रुप पे जाएगा, बट कपलिंग रिएक्शन जो है वो पहले पैरा पोर्शन को प्रीफर करती है। यदि पैरा पोर्शन ऑलरेडी ऑक्यूपाई है तो फिर उसकी ऑर्थो पोर्शन पे जाती है, बट इस OH की जो पैरा पोर्शन है, ये OH यहां पे है बेटा, OH यहां पे है, तो OH की जो पैरा पोर्शन है वो ऑलरेडी वेकेंट है, तो यहां अटैक कर जाएगा। तो रिएक्शन आगे क्या होगी देखें, ये आपके पास इधर लगा हुआ है N double bond triple bond और एन पॉजिटिव, और इधर आपके पास है ये दूसरी रिंग, ये ओ एच। अब यहां से ये इसके डबल बॉन्ड में लगा देता हूं, ये लो, ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर गया तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। जैसे पॉजिटिव चार्ज आ गया ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया, और इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया तो ये इसकी पैरा पोर्शन से क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। देखो ये यहां से यहां नेगेटिव चार्ज और ये नेगेटिव चार्ज यहां क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। इंट्रामोलिकुलर कपलिंग रिएक्शन। और यहां जो प्रोडक्ट जो बनने वाला है वो ये बनने वाला है। इधर आ गया एन डबल बॉन्ड एन, ये रिंग और ये ओ एच एजिट, और यहां से आपने ये किया तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया और ये बॉन्ड एजिट रह गया और ये इधर से जुड़ गया। अब मैं बोलता हूं जिस कार्बन पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है उसी कार्बन से H plus क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है। तो यहां से H plus बाहर होगा, सिस्टम वापस से क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हो जाएगा, और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बन जाएगा, ये OH N double bond N और ये वाला प्रोडक्ट आपका फाइनली हो जाएगा। कलर्ड डाई आती है, कपलिंग रिएक्शन का ये एग्जांपल है। तो ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करें तो ऐसा ऑप्शन अपने पास है, ऐसा ऑप्शन जो अपने पास है वो ऐसा ऑप्शन है सेकंड। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आएगा सेकंड आंसर आएगा। क्लियर? कोई डाउट? कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कपलिंग रिएक्शन का एग्जांपल है। ओके, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन पैराग्राफ टाइप का क्वेश्चन है और काफी इंफॉर्मेशन है और इजी सा क्वेश्चन है, कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है। आप समझे इसको, क्वेश्चन में क्या बोला है, पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। Treatment of compound O with KMnO4 acidic medium give P. Compound O आपको ये दिया हुआ है, ये कंपाउंड ओ आपको दिया हुआ है और इस कंपाउंड ओ की रिएक्शन करवानी है KMnO4 और H plus से। तो आप सुनिए, KMnO4 क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और यदि बेंजीन ग्रुप से डायरेक्ट हाइड्रोकार्बन की हाइड्रोकार्बन की चेन जुड़ी हुई है तो उसको ऑक्सीडाइज करता है Carboxylic Acid में, ठीक है। फिर बोल रहा है पी, पी जो बना, पी जो कंपाउंड बनेगा which on heating with ammonia give Q. अगर आप जो पी प्रोडक्ट बना उसको अमोनिया के साथ रिएक्शन कराओगे तो वो क्यू बन जाएगा। The compound Q on treatment with Br2NaOH produce R, R बन जाएगा। फिर ऑन स्ट्रॉन्ग हीटिंग Q, फिर Q की दूसरी रिएक्शन चलाइए, Q को स्ट्रॉन्ग हीट करोगे तो गिव S, तो वो S देगा। Which on further treatment with ethyl 2 bromopropanoate in the presence of KOH followed by acidification give compound T।
The compound R is, एक तो ये पूछा है कि इसमें कंपाउंड आर क्या है, और अगला क्वेश्चन इसमें और क्या पूछा है पैराग्राफ से, वो अगली स्क्रीन पे आपके पास आएगा। पहले हम इतने को हम सोल्व कर लेते हैं। देखें क्वेश्चन में जो रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन पूछी है उसके बारे में बात कर लेता हूं। आपको जो ओ दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है, और ओ में आपको तीन कार्बन की चेन लगा रखी है। ये लो, ये आपको दिया हुआ है ओ। इसकी रिएक्शन करवाइए किससे? केमोनोफोर एसिडिक मीडियम से, केमोनोफोर और एसिडिक मीडियम। तो यहां होगा ऑक्सीडेशन, एक्टिव हाइड्रोजन और ऑक्सीडेशन में Carboxylic Acid बनेगा, वेल नोन रिएक्शन है। और यहां जो कंपाउंड बना आपके पास बन जाएगा ऑक्सीडेशन से, वो बन जाएगा COH और ये COH। कंपाउंड का नाम भी मैं बता देता हूं, कंपाउंड का नाम है वो है थैलिक एसिड। ये थैलिक एसिड आपके पास बन जाएगा। ये जो बना ये आपके पास बना है P। अब P की reaction which on heating with ammonia, इसकी रिएक्शन करवाई है किससे? अमोनिया से रिएक्शन करवाई है। अमोनिया के साथ दिया है हीट, तो पहले तो सॉल्ट बनेगा, एसिड बेस रिएक्शन होगी, उसके बाद हीट करने पे H2 बाहर हो जाएगा और एमाइड थैलेमाइड का निर्माण हो जाएगा। मतलब पहले तो ये बनेगा, आप ये देखें अगर हीट नहीं दी हुई होती, हीट नहीं देता तो कंपाउंड यहीं रुक जाता। NH4 ये पॉजिटिव, COO माइनस, NH4 और ये पॉजिटिव। ये तब है जब आपको हीट नहीं दी हुई है, बट आपको हीट दी हुई है तो हीट में माइनस टू एच टू हो जाएगा और कंपाउंड ये वाला बन जाएगा CO NH2 और ये CO NH2, और इस कंपाउंड का नाम है, वो नाम है थैलेमाइड। इस कंपाउंड का नाम है वो है थैलेमाइड। और ये कंपाउंड जो बना है वो बना है क्यू। अब डायरेक्ट यहां से H2 बाहर कर सकते हो, NH3 का H और इसका OH बाहर कर दो, ये डायरेक्ट ये बन जाएगा Q। फिर बोल रहा है the compound Q on treatment with Br2NaOH। अगर मैं इस कंपाउंड की रिएक्शन Br2NaOH से करवाऊं तो आपको पता होगा Br2NaOH में कौन सी रिएक्शन होती है, एमाइड की रिएक्शन Br2NaOH के साथ बेस और NaOH के साथ रिएक्शन होती है हाफमान ब्रोमेमाइड रिएक्शन। कार्बन का डिग्रेडेशन होता है, कार्बन कम हो जाता है, CO ग्रुप कार्बोनेट फॉर्म में क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है। तो इस रिएक्शन का नाम है, वो नाम है हाफमान ब्रोमेमाइड, और यहां से फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बन जाएगा NH2 और ये NH2। ये जो कंपाउंड बना ये बना प्रोड्यूस्ड आर, मतलब ये वाला जो है आपका आर है, ठीक है। आर का मतलब समझ में आ गया, आर तक हम पहुंच चुके हैं। फिर क्वेश्चन को उसने वापस से चेंज किया, Q gives S which on further treatment with ethyl produce R on strong heating, Q give S. तो यहां पे इसको उसने क्या किया, स्ट्रॉन्ग हीट किया, यहां से स्ट्रॉन्ग हीट किया तो यहां से ये NH3 क्या हो जाएगी, बाहर हो जाएगी, और जो कंपाउंड बनेगा वो ये वाला बन जाएगा CONH और ये CONH, और इस कंपाउंड का नाम है, ये जो बना आपके पास ऑन स्ट्रॉन्ग, क्यों, क्यों को स्ट्रॉन्ग किया तो ये S बन गया। और इस कंपाउंड का नाम मैं बता देता हूं, इस कंपाउंड का नाम है थैलीमाइड। आप Organic Chemistry में एक रिएक्शन पढ़ते हो, Gabriel phthalimide synthesis. Gabriel phthalimide synthesis 1 degree aliphatic amine बनाने का Best मेथड है, इससे हम 1 डिग्री एमीन का प्रिपरेशन करते हैं। तो ठीक वही रिएक्शन यहाँ पे प्रोसीड हुई है, थैलीमाइड एस जो बना, which on further treatment with ethyl 2 bromopropionate, ये देखो इथाइल 2 ब्रोमोप्रोपेनेट, इसकी रिएक्शन करवानी है इथाइल 2 ब्रोमोप्रोपेनेट से। तो आप देखें इथाइल 2 ब्रोमोप्रोपेनेट क्या होगा, इथाइल 8 का मतलब है कि एस्टर ग्रुप है, तो सी ओ और ये ई टी, ऑक्सीजन से आगे वाला पहले बोला जाता है इथाइल प्रोप, मतलब 3 कार्बन है, एक कार्बन आ चुका है, ये सी एच कार्बन और ये सी एच थ्री और 1 2 दो नंबर पे लगा रखा है ब्रोमो और ये ब्रोमो। वापस से सुन ले, एस जो प्रोडक्ट बना which on further treatment with ethyl 2 bromopropionate, तो 2 ब्रोमोप्रोपेनेट ये है इथाइल और ये 1 और 2 पे ब्रोमो है, ब्रोमोप्रोपेनेट। इसके साथ रिएक्शन करें in presence of KOH, KOH की प्रेजेंस में। KOH strong base है, इस H को हटाएगा, ये एसिडिक नेचर का है, इस पे नेगेटिव चार्ज आएगा, इस पे नेगेटिव चार्ज आते ही ये किसकी तरफ बिहेव करने लग जाएगा, न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करने लग जाएगा। और न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करेगा तो ये इस पे अटैक करेगा और इस Br को क्या कर देगा, बाहर कर देगा। यहां जो रिएक्शन होगी वो कौन सी होगी, SN2 reaction प्रोसीड हो जाएगी। जैसे गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस में होता है, वहां भी हम Gabriel potassium Gabriel phthalimide ion बनता है जो कि न्यूक्लियोफाइल होता है, और फिर वो लिविंग ग्रुप लगे हुए कार्बन पे अटैक करके उसको बाहर करते हैं SN2 के थ्रू। अब यहां SN2 के थ्रू प्रोडक्ट बनाता है, तो यहां जो प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट क्या बनेगा, यहां जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला प्रोडक्ट बनेगा भैया, CO ये CO और ये N और ये CH, इस पर अटैक कर गया, CH3 एजिट लगा रह गया और COET, ये वाला प्रोडक्ट बना। आपको प्रेजेंस ऑफ KOH, KOH की प्रेजेंस में रिएक्शन करवाएगा। तो फिर बोला है फॉलोड बाय एसिडिफिकेशन। अब आपको इस कंपाउंड का क्या करवाना है, एसिडी, एसिडिफिकेशन करवाना है, मतलब एसिडिक हाइड्रोलाइसिस इसका करवाना है, एसिडिक हाइड्रोलाइसिस। तो यहां एसिडिक हाइड्रोलाइसिस में एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, एस्टर का हाइड्रोलाइसिस होगा तो ये एस्टर भी टूट जाएगा, एस्टर टूटेगा यहां से, ये OH और ये H, तो इधर तो ETOH और ये किसमें बदल गया, Carboxylic Acid में। साथ में यहां से टूटेगा OH H, ये OH और ये H, एमाइड ग्रुप का भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। एसिड, एसिडिक, एसिडिफिकेशन हाइड्रोलाइसिस का मतलब Acid Derivative का अगर आप हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो Carboxylic Acid का फॉर्मेशन होगा। तो एस्टर था, एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हो गया। जो इमाइड ग्रुप है, इस फंक्शनल ग्रुप का नाम है इमाइड, इसीलिए मैंने बोला है थैलीमाइड। तो इमाइड का हाइड्रोलाइसिस कराओगे तो OH H OH H, तो उधर तो थैलिक एसिड बन गया, इधर वाला कंपाउंड क्या बना, इधर वाला कंपाउंड बना है आपके पास NH2CH CH3 और ये COH, ये वाला कंपाउंड बना। और साइड में जो बना दूसरा कंपाउंड बना, और जो कंपाउंड बना है वो एक बना है ETOH और एक बना है ये वाला COH और ये COH, ये वाला। तो मेन प्रोडक्ट तो अपना ये आ गया। और ये है एक ही कंपाउंड में एमिनो और Carboxylic Acid दोनों प्रेजेंट है, और इसका ये टाइप है एमिनो एसिड का, एग्जाम्पल है अल्फा एमिनो एसिड का, न्यूट्रल एमिनो एसिड का, और इसका नाम है एलानिन। इस एमिनो एसिड का नाम है एलानिन। तो ये वाला क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिया। अब क्वेश्चन में हमें क्या-क्या पूछ रहा है उसके अकॉर्डिंग मैं इंफॉर्मेशन आपको दूंगा। तो समझे, वापस से आप देख सकते हैं, पहले ऑक्सीडेशन हुआ, NH3 की प्रेजेंस में थैलेमाइड बना और हीट किया आगे तो थैलीइमाइड बना, फिर बेस की प्रेजेंस में न्यूक्लियोफाइल बन गया, SN2 रिएक्शन हो गई, Br बाहर हो गया, हाइड्रोलाइसिस करवाया तो एस्टर का भी हाइड्रोलाइसिस हो गया और साथ के साथ इमाइड ग्रुप का हाइड्रोलाइसिस भी हो गया, और फाइनली हमें एक एमिनो एसिड मिला और उस एमिनो एसिड का नाम है एलानिन। अब क्वेश्चन आप देखें, पहला क्वेश्चन बोला है द कंपाउंड आर इज, तो आर में तो दो NH2 ग्रुप आए हैं ये, तो आर तो इसका तो आंसर जाएगा फर्स्ट जाएगा। ओके, अब सेकंड क्वेश्चन क्या पूछेगा वो देखें। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया सॉल्व, सेकंड क्वेश्चन क्या पूछेगा, सेकंड क्वेश्चन पूछा है द ट्रीटमेंट ऑफ कंपाउंड, वही सेम क्वेश्चन है डिट्टो जो मैंने पीछे सॉल्व किया है, बट यहां ये पूछा था कंपाउंड टी इज, तो टी जो लास्ट वाला कंपाउंड है जो एसिडिफिकेशन से जो टी आ रहा था, टी को मैंने अभी पीछे वाले क्वेश्चन में एक्सप्लेन किया है, क्या आया था, एलानिन आया था। तो ये सेकंड एलानिन जिसकी स्ट्रक्चर मैंने बोली थी C O H C H N H two और ये सी एच थ्री, तो सेकंड थर्ड का आंसर आएगा वो आएगा सेकंड। तो पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन था, फर्स्ट और सेकंड और थर्ड दोनों क्वेश्चन इससे कनेक्टेड थे, एनसीईआरटी बेस्ड सारी रिएक्शन थी, सिंपल क्वेश्चन था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वापस से पैराग्राफ टाइप का है और ये क्वेश्चन आया है JEE एडवांस 2018 में। ये भी बहुत इजी सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन पहले रीड करते हैं। The treatment of benzene with COHCl in presence of anhydrous AlCl3 CuCl followed by reaction with Ac2O NaOAc give compound X is the major product. Compound X upon reaction with Br2 Na2CO3 followed by heating at 473 Kelvin with moist KOH furnished, Y is the major product. Reaction of X with H2PDC followed by H3PO4 treatment gives Z as the major product. The compound Y is. तो पूरे पैराग्राफ को सोल्व कर लेते हैं, एक एक रिएक्शन को सीक्वेंस से समझ लेते हैं किस रिएक्शन का क्या मतलब है। देखें, ठीक है, देखें क्वेश्चन हम सोल्व करें। ट्रीटमेंट ऑफ बेंजीन, बेंजीन की रिएक्शन करवाई है, ये बेंजीन किससे करवाई है, COHCl, carbon monoxide HCl। बोला है in the presence of anhydrous AlCl3 CuCl। सबसे पहले तो इस रिएक्शन का नाम है गाटरमान एल्डिहाइड सिंथेसिस। तो यहां इस स्लॉट में जो रिएक्शन होगी उसका नाम है गाटरमान एल्डिहाइड सिंथेसिस, ये वाली रिएक्शन होगी। एल्डिहाइडिक ग्रुप जनरेट हो जाएगा, फॉर्मिल ग्रुप लग जाएगा। यहां रिएक्शन अगर हम बात करें तो देखो CO और HCl रिएक्ट करेंगे और बनाएंगे HCOCl जो कि हाईली अनस्टेबल है, और ये तुरंत रिएक्ट करेगा किससे, AlCl3 से, इस Cl को हटा लेगा और यहां से ये जो COH है वो रिंग पे क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। तो ये एग्जाम्पल है किसका, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का। आप ध्यान दें कि एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन सभी कंपाउंड को आपको बहुत ही अच्छे ढंग से आनी चाहिए। आप जितने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा के देखोगे तो आप देखोगे हर पेपर में 2 से 3 क्वेश्चन एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से रिगार्डिंग है, उससे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन के क्वेश्चन है। तो यहां से जो बनेगा वो बन जाएगा ये वाला एल्डिहाइडिक ग्रुप जनरेट हो जाएगा।
CHO, okay, benzaldehyde का फॉर्मेशन हो गया। फिर बोला है विथ AC2O NaOAc, AC2O और NaOAc, ये जो रिएक्शन है एसिटिक एनहाइड्राइड और सोडियम एसीटेट की प्रेजेंस में, इस रिएक्शन का नाम है पर्किन रिएक्शन। अब पर्किन रिएक्शन को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। पर्किन रिएक्शन एरोमेटिक एल्डिहाइड की रिएक्शन है, पर्किन रिएक्शन एरोमेटिक एल्डिहाइड की रिएक्शन है। और एरोमेटिक एल्डिहाइड जो है, मैं यहां पे पहले आपको साइड में पर्किन रिएक्शन के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि ये जो COH है, ठीक है, इसकी रिएक्शन AC2O acetic anhydride ACONA से करवाते हो तो जो कंपाउंड बनता है ना वो ये वाला बनता है, CH double bond CH COH, ये पर्किन रिएक्शन है। और साइड में एक एसिड और बनता है CH3COH, ये वाला एसिड भी बनता है, Carboxylic Acid भी बनता है। पर्किन रिएक्शन की ये रिएक्शन है। यहां पे रिएक्शन कैसे हुई होगी, बात अगर हम करें कि यहां रिएक्शन कैसे हुई होगी, तो एक सिंपल सी रिएक्शन हुई है, और वो सिंपल रिएक्शन जिसको मैंने बोला हूं पर्किन रिएक्शन कंडेंसेशन टाइप की रिएक्शन है। मतलब आपको क्या करना है पर्किन रिएक्शन में, मैकेनिज्म यहां पॉसिबल नहीं है, CHO को आप कन्वर्ट कर दोगे CH double bond COH में। आपको करना क्या है, CHO ग्रुप जो है उसको कन्वर्ट कर दोगे CH double bond CH और ये COH में। एक चीज का ध्यान रखना बेटा, पर्किन रिएक्शन से हर दो साल से क्वेश्चन आ रहा है, तो पर्किन रिएक्शन भी आपको बहुत अच्छी तरीके से आनी चाहिए। आप अपने नोट्स पे जाएं और पर्किन रिएक्शन को ढंग से रीड करें। अब यहां जो पर्किन रिएक्शन हुई है उसके बाद अगर हम बात करें कि ये बन जाएगा, ये पर्किन रिएक्शन है दो डिफरेंट Carboxylic Acid, तो यहां भी पर्किन रिएक्शन होगी, पर्किन रिएक्शन होगी तो ये बन जाएगा CH double bond CH और ये COH। ये वाला जो प्रोडक्ट आया वो आया अक्स एज ए मेजर प्रोडक्ट। ठीक है, यहां तक क्लियर। अब आगे बोला है कि major product compound upon reaction with Br2 Na2CO3, इसकी रिएक्शन करवानी है आपको Br2 Na2CO3 से, तो अनसैचुरेशन कंपाउंड में प्रेजेंट है ब्रोमीन का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा। तो मैं नीचे वाली रिएक्शन को मैंने बोल दिया है कि करना कैसे है, मैं इसको साफ कर रहा हूं, मुझे बोर्ड पे जगह चाहिए इसलिए मैं इसको साफ कर रहा हूं।
अब इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई है Br2 Na2 CO3 से, तो Na2CO3 तो बेस है, तो एसिड बेस रिएक्शन करेगा और इधर Br2 का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा, तो कंपाउंड जो बनेगा वो ये बन जाएगा C H B R C H B R C O minus N A plus, ठीक है। अब इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई है मॉइस्ट KOH से, तो KOH क्या करता है, एब्जॉर्ब्ड CO2, ये CO2 को एब्जॉर्ब्ड करेगा और CO2 को यहां बाहर करेगा, तो पहले CO2 को बाहर करेगा, तो ये देखो ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां और फिर ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां और ये Br क्या हो जाएगा बाहर, ये लिविंग ग्रुप CO2 बाहर होगा। जैसे CO2 बाहर होगा तो यहां पे नेगेटिव चार्ज आया, नेगेटिव चार्ज उस Br को बाहर कर देगा और पहला जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा CH डबल बॉन्ड CH और ये Br, पहला प्रोडक्ट ये बना है, ठीक है। और यहाँ ये जो, अ, CO2 है वो कार्बोनेट फॉर्म में क्या हो जाती है, बाहर हो जाती है। अब जैसे ही ये बना, अब हमें मॉइस्ट KOH दिया हुआ है तो मॉइस्ट KOH आगे रिएक्ट करेगा और करेगा वही वापस से मॉइस्ट KOH और ये करेगा डी हाइड्रो ब्रोमिनेशन, HBr को ये क्या कर देगा, बाहर कर देगा और HBr, ये HBr और ये Br बाहर हो जाएगा, तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो बन जाएगा C triple bond C H। ये वाला प्रोडक्ट आपके पास बन गया है। इससे जो रिएक्ट करने के बाद बना वो बना Y is the major product, ये Y आपके पास मेजर प्रोडक्ट आ गया। क्लियर यहां तक? तो कहने का मतलब ये है कि मॉइस्ट KOH क्या करेगा, दोनों Br को यहां से रिमूव कर देगा, CO2 को यहां से रिमूव कर देगा और फाइनली बनाएगा एल्काइन ग्रुप जनरेट हो जाएगा बेंजीन रिंग पे और Y ये आएगा आपके पास मेजर प्रोडक्ट। रिएक्शन यहां तक के पार्ट समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं आगे वाली रिएक्शंस की कि आगे क्या बोला है। तो Y प्रोडक्ट में अलग से लिख देता हूं, बाकी आगे फिर डिस्कस करते हैं। तो अक्स के बाद इस कंपाउंड के साथ हमने पहले इसके साथ करवाई और उसके बाद हमने करवाई मॉइस्ट KOH और इसके बाद हमें जो प्रोडक्ट बना वो ये वाला बन गया C triple bond C H और ये जो प्रोडक्ट है वो कौन सा है, Y।
Reaction of X with H2PDC, इसकी रिएक्शन करा रहा है किससे, H2PDC। तो जैसे पीछे के पेपर में ये रिएजेंट बहुत ज्यादा यूज में लिया हुआ है, दो तीन बार, अ, आईआईटी इस रिएजेंट के पीछे ही पड़ा हुआ है, यूज में लेता है। क्या करता है, रिडक्शन करता है। किसका करता है, डबल बॉन्ड का रिडक्शन करेगा। तो यहां भी डबल बॉन्ड का रिडक्शन होगा, Carboxylic Acid का रिडक्शन नहीं करता है। H2PDC carboxylic acid का रिडक्शन नहीं करता है। तो यहां बन जाएगा ये CH2, CH2 और ये COH। तो यहां मैं बोलता हूं हाइड्रोजिनेशन। क्या किया इसने, हाइड्रोजिनेशन किया है। और यहां से आपके पास फिर बोल रहा है कि reaction with X with H2PDC followed by H3PO4। अब अगर आप इसकी रिएक्शन कराओगे किससे, H3PO4 से, तो ये इस OH को हटा लेगा और यहां से ये क्या बन गया, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया। और इलेक्ट्रोफाइल इसकी ऑर्थो पोजिशन पे क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। कैसे हुआ देखें, ये CH2 फिर CH2 फिर C डबल बॉन्ड O और ये पॉजिटिव बना था आपके पास। H3PO4 क्या कर रहा है, इस OH को क्या कर रहा है, हटा रहा है। और यहां से क्या जनरेट हो रहा है, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो रहा है एसाइलियम आयन जैसा। तो यहां वापस ही रिएक्शन कौन सी हुई, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, वो भी कौन सी, इंट्रामोलिकुलर। तो इसका प्लस एच लगेगा इसकी ऑर्थो पैरा पोर्शन पे, तो इसकी ये पैरा पोर्शन हो गई, ये पैरा पोर्शन पे क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा। तो फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा वो ये वाला प्रोडक्ट आपके पास बन जाएगा। That's answer. ठीक है, अब हम ऑप्शन को चेक करते हैं कि हमें ऑप्शन में क्या-क्या पूछा, उसी के अकॉर्डिंग हम आंसर का जवाब देने वाले हैं। देखिए क्वेश्चन हमें पूछा हुआ है, वो ये पूछा था कि द कंपाउंड वाई इज, तो वाई जैसा आपको यहां नजर आ रहा है, वाई कौन सा बना है, तो वाई बना है ये थर्ड आंसर। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा आपसे, वही सेम क्वेश्चन है और इसमें हमें पूछा था कंपाउंड जेड इज, तो जेड कौन सा बना हुआ है, तो अभी आपको देखो फाइनली जो प्रोडक्ट मैंने बताया है वो जेड वाला जो प्रोडक्ट बताया है वो पीछे मैंने जेड वाला प्रोडक्ट आपको अभी मैंने डिस्कस किया है कि जेड वाला प्रोडक्ट कौन सा बनेगा। तो जेड वाला प्रोडक्ट जो बना, ये वाला प्रोडक्ट जो था वो क्या था अपना, ये वाला प्रोडक्ट वो क्या था, जेड, ये वाला प्रोडक्ट जेड था। अब उसमें जेड आपको बताना है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको जेड के बारे में बताना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो जेड यहां पे अगर हम देखेंगे तो जेड आया है वो आएगा first, first is correct answer. तो ये बात हुई एक पैराग्राफ से रिलेटेड, तो दोनों क्वेश्चन की, दोनों क्वेश्चन हमने सोल्व कर दिए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
Positive Tollens test is observe for. Tollens test क्या है? टोलेंस टेस्ट है जो टोलेंस रिएजेंट है उसके बारे में अगर मैं बात करूं कि टोलेंस रिएजेंट क्या है, तो टोलेंस रिएजेंट है अमोनिकल, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट, इसको बोलते हैं टोलेंस रिएजेंट। और ये बोलते हैं हम कि AgNO3 plus NH4OH, या फिर आप ये दोनों रिएक्ट करके कॉम्प्लेक्स फॉर्म में दे सकता है AgNH3 2 plus. This is Tollens reagent. Tollens reagent क्या करता है? ये एल्डिहाइड और कीटोन का बेसिक टेस्ट है। कीटोन ये टेस्ट नहीं देता है, एल्डिहाइड ये टेस्ट देता है। टोलेंस रिएजेंट एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करता है Carboxylic Acid में और खुद रिड्यूस हो जाता है किसमें? एजी में, जिसको हम बोलते हैं सिल्वर पीपीटी। एक्चुअली में होता क्या है, ये टेस्ट कैसे ऑब्जर्व होता है? जैसे मान लो इसमें कोई एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है, कोई भी एल्डिहाइडिक ग्रुप कंटेनिंग कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसमें हम ऊपर से डालेंगे टोलेंस रिएजेंट, तो इस बीकर की जो सरफेस पे है, यहां पे जो मैं सरफेस बना रहा हूं, यहां सिल्वर की पीपीटी ऑब्जर्व होती है, जिसको हम बोलते हैं सिल्वर मिरर। और यहां इसके सरफेस पे सिल्वर डिपॉजिट हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं सिल्वर मिरर। अब टोलेंस रिएजेंट किन किन को ऑक्सीडाइज करता है, या फिर मैं बोल दूं टोलेंस रिएजेंट को कौन कौन रिड्यूस करता है, तो क्वेश्चन दोनों एक ही है, केवल लैंग्वेज का इफेक्ट है। यहां तक की क्लियर। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो पहले एक्चुअली में होता क्या है कि जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है और आपने टोलेंस रिएजेंट लिया, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये बन जाता है रिड्यूसिंग एजेंट। तो ये उसको ऑक्सीडाइज कर देगा तो वो तो चला जाता है Carboxylic Acid में, और ये रिड्यूस हो जाता है किसमें? एजी, जिसको हम बोलते हैं सिल्वर मिरर। तो टोलेंस रिएजेंट कौन सा, तो यहां में क्वेश्चन बना टोलेंस टेस्ट इज ऑब्जर्व है, या फिर आपको बोल दे सिल्वर मिरर टेस्ट ऑब्जर्व है, तो बात दोनों की एक ही है, कोई दोनों चीजें अलग-अलग नहीं है। अब कौन से कंपाउंड टोलेंस टेस्ट देते हैं, तो वो देखो टोलेंस टेस्ट कौन से देते हैं। Following compound give Tollens test. Aldehyde aliphatic हो या फिर एरोमेटिक हो, ध्यान रखना एरोमेटिक एल्डिहाइड टोलेंस टेस्ट देता है but aromatic aldehyde Fehling test नहीं देता। ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान रखेंगे। एरोमेटिक एल्डिहाइड फेलिंग टेस्ट नहीं देता, बट मैं यहाँ टोलेंस टेस्ट की बात कर रहा हूँ फॉलोइंग, तो ये भी देगा। इसके अलावा अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल, जैसे फ्रक्टोज है, फ्रक्टोज ये टेस्ट देता है ना, क्योंकि उसमें फंक्शनल ग्रुप है कौन सा, अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल, जो कि कन्वर्ट हो जाता है डाइन डाइओल में और फिर उसके बाद ऑक्सीडाइज होता है। वो आगे हम बात करेंगे मैकेनिज्म की, अगर आप देखें इस टेस्ट को तो समझ में आ जाएगा। अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल, इसके अलावा फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड भी ये टेस्ट देता है। इसके अलावा हेमी एसिटेल, हेमी एसिटेल भी ये टेस्ट देता है। तो यहां अगर हम देखें तो देखो यहां एल्डिहाइड ग्रुप है ऑलरेडी, तो ये टेस्ट देगा। एरोमेटिक एल्डिहाइड देता है तो ये भी देगा। और यहां अगर हम बात करें तो ये अल्फा, तो अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल हो गया ये, और यहां ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा इसमें P H C double bond O C double bond O और ये पी एच, इसमें कन्वर्ट हो जाएगा टोलेंस रिएजेंट से। मतलब इस एल्कोहल को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा कीटोन में। यहां बात करें तो कीटोन है और कीटोन का ऑक्सीडेशन नहीं करता है, तो कहां कहां ऑब्जर्व होगा, फर्स्ट में होगा, सेकंड में होगा और थर्ड में होगा, तीन जगह ये टेस्ट ऑब्जर्व होगा। तो आंसर जाएगा फर्स्ट सेकंड थर्ड। ठीक है, टोलेंस रिएजेंट्स के रिगार्डिंग जितना कंसेप्ट था वो मैंने बता दिया। एक चीज का और ध्यान रखना, टर्मिन, टर्मिनल एल्काइन भी, टर्मिनल एल्काइन भी टोलेंस रिएजेंट के साथ टेस्ट देती है, व्हाइट पीपीटी बनाती है, बट उस टेस्ट में टोलेंस रिएजेंट रिड्यूस नहीं होता है, सिल्वर मिरर टेस्ट वहां पे नहीं आता है। टोलेंस टेस्ट पॉजिटिव है बट सिल्वर मिरर वहां नहीं बनता। आप ये कंसेप्ट हाइड्रोकार्बन की थ्योरी में आप चेक कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question more than one choice का क्वेश्चन है, एक से ज्यादा इसके आंसर आएंगे। और बोला है ये JEE एडवांस 2016 में जो क्वेश्चन आया हुआ है उसकी बात कर रहा है। The product of the following reaction sequence, पहले एसिटिक एनहाइड्राइड पिरिडीन से करवाई है रिएक्शन, उसके बाद KBrO3 hydrolysis diazonium salt बनेगा, फिर CuHBr के साथ रिएक्शन करवाई है, सेंड माई रिएक्शन हो जाएगी। सिंपल सा कंसेप्ट है, सारी रिएक्शन एनसीईआरटी से बिलोंग कर रही है। करते हैं सोल्व।
ठीक है, सबसे पहले NH2 की रिएक्शन एनिलीन रिएक्शन करवाई है एसिटिक एनहाइड्राइड से, CH3CO COCH3 in presence of pyridine. ये जो रिएक्शन है वो है एसाइलेशन। एनिलीन अटैक करेगा, nucleophilic substitution, acyl nucleophilic substitution होगी और फाइनली ये यहां से ऐसे बाहर होगा। नाम मैंने रिएक्शन का लिख दिया है, एसाइलेशन रिएक्शन होगी और जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बनेगा NHCOCH3। That means मैं कहूं कि एनिलीन का मैंने प्रोटेक्शन कर दिया, वहां एनिलीन इस रिंग को एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए बहुत ज्यादा एक्टिवेट कर रही थी, क्योंकि इसका प्लस are लगता है, स्ट्रोंगली प्लस are लग रहा था, इसलिए ये रिंग इलेक्ट्रोफाइल के लिए बहुत ज्यादा एक्टिव थी। बट यहाँ पे नाइट्रोजन के लोन पेयर दो वे में चले गए, रिंग की तरफ 50%, 50% कार्बोनिल ग्रुप की तरफ, मतलब रिंग यहाँ पूरी तरह एक्टिवेट नहीं है। कंपेरेटिव टू एनिलीन यहाँ लेस रिएक्टिव हो गई। मीनिंग यह है मैंने एनिलीन के या NH2 group के एक्टिवेटिंग इफेक्ट को एसाइलेशन रिएक्शन के द्वारा कंट्रोल कर दिया है। ओके, अब इसके बाद इसकी रिएक्शन करवाइए KBrO3 HBr से। तो पहले ये देखें ये क्या करता है, KBrO3 और HBr। आप देखिए यहां Br minus है, यहां क्या है Br minus, और यहां, यहां Br जो है वो किसमें है, प्लस फाइव में। तो ये तो हो गया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और HBr में Br minus जो है वो है रिड्यूसिंग एजेंट। तो ये आपस में क्या करेंगे, यहाँ पे रिएक्शन करेंगे, और यहाँ पे रिएक्शन करने के बाद जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा Br2 plus KBr और H2O यहाँ पे बाहर आने वाला है। Br2 बन जाएगा और साथ में KBr बन जाएगा और H2O यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। तो इसका मतलब इस रिएजेंट से हमें मिला क्या है, Br2 और H2O, मतलब एक्वस Br2। क्या हुआ, KBrO था जो ब्रोमेट है, पोटेशियम ब्रोमेट, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, HBr को HBr reducing agent है, रिएक्शन होगा Br2 और H2O बनेगा, मतलब एक्वस Br2 है। तो इस रिएजेंट का मतलब क्या है, आपको दिया है K B R O three और एच बी आर. मैं इस रिएजेंट का कंप्लीट रिएजेंट का मतलब बता रहा हूं, B R two H two O मतलब एक्वस ब्रोमीन। अब हम बोलते हैं कि एनिलीन की रिएक्शन यदि मैं एक्वस ब्रोमिनेशन से करवाता हूं तो ट्राई ब्रोमिनेशन होता है। ध्यान रखना, अगर इस रिएजेंट की रिएक्शन आपने के बी आर ओ थ्री और एच बी आर से करवा दी, ये आपके क्वेश्चन में रिगार्डिंग नहीं है बट इसके रिगार्डिंग कंसेप्ट है, इससे रिलेटेड कंसेप्ट है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूं। तो यहां पे बनेगा ये वाला NH2, ये Br, ये Br और ये Br, ट्राई ब्रोमिनेशन हो गया और व्हाइट पीपीटी बनती है। बट यहां ट्राई ब्रोमिनेशन नहीं होगा क्योंकि वहां तो एनिलीन बहुत ज्यादा एक्टिव था, नाइट्रोजन के लोन पर पूरी तरह डीलोकलाइज हो रहे हैं रिंग के साथ, रिंग को 100% कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और रिंग को एक्टिवेट कर रहे हैं। बट यहां ये, ये जो ग्रुप है N H C O C H three है, वो एन एच टू के कंपैरिजन में लेस रिएक्टिव है। तो यहां इस B R two H two की प्रेजेंस में होगा, वो होगा मोनो ब्रोमिनेशन। क्या होगा? मोनोब्रोमिनेशन। और मोनोब्रोमिनेशन है तो है ऑर्थोपेरा डायरेक्टिव। ये ग्रुप है कौन सा? ऑर्थोपेरा डायरेक्टिव है, ऑर्थोपेरा डायरेक्टिव ही है। तो मोनोब्रोमिनेशन होगा एनिलीन पे ट्राइब्रोमिनेशन और एसिटिनिलाइड पे मोनोब्रोमिनेशन। तो यहां दो पॉसिबिलिटी आएगी प्रोडक्ट की, एक ऑर्थो N H C O C H three ये B R plus N H C O C H three और ये बी आर, ये वाला मेजर और ये वाला प्रोडक्ट आपका क्या है? माइनर। आगे रिएक्शन प्रोसीड करनी है तो आगे रिएक्शन हम किससे करेंगे? मेजर से ही आगे हम रिएक्शन प्रोसीड करेंगे। मैं इस पार्ट को मिटा देता हूं, ये अपने किसी काम का नहीं है। आगे बोला है हाइड्रोलाइसिस H3O plus और ये हीट, तो इसका हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, यहां से टूट जाएगा ये H और ये OH, तो उधर बन जाएगा आपके पास NH2 और ये Br, उसका भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, पर हम मेजर प्रोडक्ट से रिएक्शन को आगे प्रोसीड कर रहे हैं। साइड में आपके पास बन जाएगा CH3COH। अब इस कंपाउंड की रिएक्शन फिर आगे करवाई है NaNO2 HCl से, और वही 273 केल्विन मतलब 0 डिग्री सेल्सियस हो गया, तो वही कौन सी रिएक्शन हो गई? डाइएजोटाइजेशन। एनिलीन ग्रुप का क्या हो जाएगा? डाइएजोटाइजेशन, और डाइएजोटाइजेशन होने के बाद यहां बन जाएगा N2 plus C L minus और इधर बी आर। अब इसकी रिएक्शन करवाइए किससे, सी यू एच बी आर से। ये रिएक्शन सबको पता होगी, रिएक्शन का नाम है सैंडमायर रिएक्शन। और डाइजोनियम सॉल्ट की जगह क्या सप्लाई कर देगा, ये बी आर सप्लाई कर देगा, तो प्रोडक्ट जो आएगा वो आ जाएगा one four dibromo benzene. Option check करते हैं, सीक्वेंस इज आर, तो प्रोडक्ट क्या क्या आया, तो हमारे पास यहां जो प्रोडक्ट आया वो हमारे पास प्रोडक्ट आया वो आया सेकंड, तो सेकंड इज करेक्ट आंसर। आगे इससे और रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन पूछा है तो देखते हैं, एक मिनट। हाँ, हमें पूछा है the product of the following reaction sequence is R, कि इसका प्रोडक्ट क्या होगा, तो इसका प्रोडक्ट जो आएगा वो आएगा सेकंड, जो सेकंड हमने प्रूव कर दिया है, और बाकी किसी प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट वापस से मोर देन वन चॉइस का क्वेश्चन है और क्वेश्चन बिलोंग कर रहा है बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर से। थोड़ा सा मैथ वाले बच्चों के लिए चैप्टर थोड़ा सा कम रिलेटेड होता है, फिर भी बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन JEE ने पूछा है। आप इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे वे से और कंसेप्ट आपका क्लियर है तो बहुत इजी वे से इसको सोल्व कर सकते हो। कैसे होगा क्वेश्चन सोल्व, पहले क्वेश्चन देखते हैं। For invert sugar the correct statement is R. आपको बोला है इन्वर्ट शुगर के लिए करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, तो क्वेश्चन सबसे पहले अपने पास यही आया कि इन्वर्ट शुगर क्या होती है, इन्वर्ट शुगर किसको बोलते हैं। तो आप मैं सबसे पहले इसको बोलता हूं, देखो इधर जो सुक्रोज है, फॉर्मूला होता है C twelve H twelve H twenty two O eleven, और इस सुक्रोज का जो स्पेसिफिक रोटेशन होता है, स्पेसिफिक रोटेशन ऐसे रिप्रेजेंट कर देता हूं मैं अल्फा से, और ये डी सोडियम लाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इसका स्पेसिफिक रोटेशन होता है वो होता है plus six six point five. Specific rotation इसका होता है प्लस सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव, मतलब प्लस का मतलब है इट इज डेक्स्ट्रोरोटेटरी, जो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को डेक्स्ट्रो रोटेट करेगा उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं प्लस से, इट इज डेक्स्ट्रोरोटेटरी, मतलब डी फॉर्म। इस प्लस का मतलब है डेक्स्ट्रोरोटेटरी। अगर मैं सुक्रोज का हाइड्रोलाइसिस करवाता हूं, डाइल्यूट HCl डाल दो या H प्लस H टू डाल दो, तो इक्विमोलर मिक्सर बनता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज का, ये तो सबको पता ही होगा। तो ग्लूकोज बना प्लस फ्रक्टोज बना, और ये दोनों ही क्या आए हैं, इक्विमोलर। अब ग्लूकोज का, फ्रक्टोज का जो स्पेसिफिक रोटेशन होता है वो होता है प्लस नाइंटी टू डिग्री, ठीक है। और इसका जो स्पेसिफिक रोटेशन होता है वो होता है, सॉरी, फ्रक्टोज का बना आपके पास, यहां बना आपके पास ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, फ्रक्टोज और दोनों किसमें बने हैं, इक्विमोलर। ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों इक्विमोलर में मिक्स बनते हैं। तो ग्लूकोज का जो स्पेसिफिक रोटेशन होता है और फ्रक्टोज का स्पेसिफिक रोटेशन होता है, होता है माइनस माइनस नाइनटी टू डिग्री, मतलब लीवो रोटेटरी, नेगेटिव का मतलब यहां पे है लीवो रोटेटरी स्मॉल एल, और इसका जो होता है वो होता है प्लस फिफ्टी टू डिग्री, मतलब ये क्या है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है। अब देखो सुक्रोज जो कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी था, आपने जैसे उसका हाइड्रोलाइसिस करवाया उस Solution में वो इक्विमोलर बने ग्लूकोज और फ्रक्टोज के। ग्लूकोज का स्पेसिफिक रोटेशन है प्लस फिफ्टी टू और फ्रक्टोज का स्पेसिफिक रोटेशन है minus ninety two. Overall solution, जो पूरा Solution हुआ उसमें आप देखें कि नेगेटिव लीवो रोटेटरी वाला पार्ट ज्यादा हो गया। पहले ओवरऑल डिफरेंस कितना आ रहा है यहां भाई, प्लस फिफ्टी टू से माइनस फिफ्टी टू कैंसिल आउट हो जाएगा, आगे बचा कितना, माइनस फोर्टी ये वाला बचा। तो नेचर ऑफ रोटेशन चेंज हुआ। पहले जहां सुक्रोज था प्लस सिक्स पॉइंट फाइव और प्लस सिक्स पॉइंट फाइव से चला गया माइनस फोर्टी। इस इक्विमोलर मिक्सर का जो रोटेशन आएगा वो प्लस फोर्टी आएगा। तो change in sign of rotation, rotation के साइन में चेंज हुआ, इन्वर्जन हो गया, प्लस से क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, इसलिए बोलते हैं सुक्रोज को इन्वर्ट शुगर। क्लियर? सुक्रोज को हम बोलते हैं इन्वर्ट शुगर। अब ऑप्शन देखते हैं, invert sugar is prepared by acid catalysed hydrolysis of maltose नाजी। एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रोलाइसिस किसका करवाना है आपको, सुक्रोज का करवाना है। आप यहां हाइड्रोलाइसिस करवा सकते हो या कोई एक एंजाइम है इन्वर्टेज, इन्वर्टेज एंजाइम लोगे तब भी ये रिएक्शन हो जाएगी। हाइड्रोलाइसिस कराओ या इन्वर्टेज लो, ये साइड में ये भी ध्यान रखिए भैया, इस एंजाइम की प्रेजेंस में भी रिएक्शन हो जाएगी। तो फर्स्ट ऑप्शन तो गलत हो गया जैसा मैंने नीचे बुलाया। फिर वह invert sugar is an equimolar mixture of D glucose and D fructose. Fructose पे नेगेटिव लगाया है, ग्लूकोज पे पॉजिटिव लगाया है, मैंने भी यहां पॉजिटिव लगाया, नेगेटिव लगाया है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट सही है। फिर बोल रहा है specific rotation of invert sugar is minus twenty. इस इक्विमोलर मिक्सर का ओवरऑल रोटेशन आया माइनस फोर्टी, तो specific rotation for equimolar mixture, specific rotation for equimolar mixture वो कितना आ जाएगा, माइनस फोर्टी डिवाइडेड बाई टू, मतलब माइनस ट्वेंटी इतना आ जाएगा इक्विमोलर मिक्सर में। मतलब इसका Solution और इसका Solution दोनों प्रेजेंट है तो दो से क्या कर देंगे, डिवाइडेड कर देंगे। तो यहां बोला specific rotation of invert sugar is minus twenty, सही बात है। क्लियर, तीसरा statement clear. On reaction with B R two water invert sugar forms saccharic acid as one of the product. ये इन्वर्ट शुगर है, इन्वर्ट शुगर में कौन है, ग्लूकोज है और फ्रक्टोज दोनों प्रेजेंट है। आपने रिएक्शन करवाई किससे, ब्रोमीन वाटर से। तो ब्रोमीन वाटर से जब ग्लूकोज की रिएक्शन करवाते हो तो सेकेरिक एसिड नहीं बनता है, उस कंडीशन में ग्लूकोनिक एसिड बनता है। भाई इन्वर्ट शुगर में ग्लूकोज भी और फ्रक्टोज भी है, बी आर टू ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जब आप डालोगे तो ग्लूकोज बी आर टू से ऑक्सीडाइज होगा और कन्वर्ट हो जाएगा ग्लूकोनिक एसिड में, तो ग्लूकोनिक एसिड बनेगा, सेकेरिक एसिड नहीं बनेगा। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। तो आंसर आया वो अपने पास आया सेकंड और थर्ड। वापस से सुन ले, क्लियर हो गया। Invert sugar is an equimolar mixture of D glucose and D fructose. ये specific rotation of invert sugar is minus twenty, clear, क्योंकि साइन चेंज हुआ है प्लस सिक्सटी सिक्स फाइव से टोटल साइन हो गया माइनस फोर्टी, बट मिक्सर की बात कर रहे हैं तो इक्विमोलर मिक्सर है तो दो से डिवाइडेड कर दिया, स्पेसिफिक रोटेशन जो इन्वर्ट शुगर का हो गया वो हो गया माइनस ट्वेंटी। ओके, तो आंसर जो जाएगा वो आ जाएगा सेकंड और थर्ड। ये रिएक्शन भी समझ में आ गई कि इन्वर्ट शुगर में ग्लूकोनिक एसिड बनेगा, मतलब ग्लूकोज जो है ना, इन्वर्ट शुगर में ग्लूकोज है, अगर बी आर टू से रिएक्शन कराओगे तो ग्लूकोनिक एसिड बनेगा, सेकेरिक एसिड नहीं बनेगा। और ग्लूकोनिक एसिड जो होता है वो ये वाला होता है, this is gluconic acid, ये वाला बनता है। और सेकेरिक एसिड में तो यहां भी सीओएच ग्रुप लगा होता है। तो फोर्थ स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत। तो आंसर जाएगा सेकंड और थर्ड। ओके, नेक्स्ट, फिर वापस से more than one choice question है। Compound P and R upon ozonolysis produce Q and S. एक कंपाउंड P और R है, फिर है respectively the molecular formula of Q और S। ये फॉर्मूला है कि जो प्रोडक्ट बनाएंगे उन दोनों ही कंडीशन में Q और S का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आएगा ओजोनोलाइसिस पे वो है C eight H eight O. Q undergoes Cannizzaro reaction, तो कैनिजारो रिएक्शन जा रहा है, इसका मतलब aldehyde group without alpha hydrogen but not haloform reaction. Haloform reaction नहीं दे रहा है, इसका मतलब C S three C O skeleton absent. Where S undergoes haloform reaction but not Cannizzaro reaction, वो कैनिजारो रिएक्शन शो नहीं करता। तो क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, पहले हम कंडीशंस की बात कर लेते हैं कि क्या कंडीशन हमें बोली हुई है।
देखो हमें बोला हुआ है कि क्यू जो है, क्यू के लिए क्या बोला हुआ है, अंडरगोज कैनिजारो रिएक्शन, इसका मतलब एल्डिहाइड विदाउट अल्फा हाइड्रोजन, ये होना चाहिए उसमें क्यू में। दूसरा बोल रहा है undergoes but not haloform reaction, haloform reaction show नहीं करता, इसका मतलब C O C H three methyl ketone skeleton absent, ये स्केलेटन क्या होना चाहिए, एब्सेंट होना चाहिए। जो कंपाउंड ये स्केलेटन रखते हैं वो कंपाउंड हेलोफॉर्म टेस्ट देते हैं, जिसमें मेथिल कीटोन स्केलेटन होता है वो कंपाउंड हेलोफॉर्म टेस्ट देते हैं। बट हमें ये पूछा है कि हेलोफॉर्म रिएक्शन नहीं देना चाहिए। Whereas S undergoes haloform reaction, S की बात कर रहा है, एस में बोल रहा है अंडरगोज हेलोफॉर्म रिएक्शन, मतलब have C O C H three skeleton, ये स्केलेटन उसके पास होना चाहिए, but not Cannizzaro reaction. Cannizzaro का मतलब है कि कैनिजारो रिएक्शन वो नहीं देता, मतलब have alpha hydrogen with respect to carbonyl group, carbonyl group के रेस्पेक्ट में वो क्या रखता है, अल्फा हाइड्रोजन रखता है। ये हमारे पास क्वेश्चन है। अब आप एक एक ऑप्शन को हम चेक कर लेते हैं। ऑप्शन को चेक करेंगे तो देखो ये यहां से ओजोनोलाइसिस होगा, इसका यहां से ओजोनोलाइसिस होगा, इसका यहां से ओजोनोलाइसिस होगा, ठीक है। ये जो ओजोनोलाइसिस से जो प्रोडक्ट बनेंगे उनकी बात हम करेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन को चेक करते हैं, पहले फर्स्ट को चेक करते हैं, पी एंड आर। तो the option which suitable condition of P और आर को कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगा। तो देखें पहला जो दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है ऑप्शन सी एच थ्री, और यहां पे आपको दिया हुआ है ये वाला। ओजोनोलाइसिस करवाएं, ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो इधर जो बनेगा वो बन जाएगा C H three C O H, और इधर बन जाएगा वो बन जाएगा C H three C O H. Ozonolysis reaction सबको करवाने आ रही होगी, डबल बॉन्डेड यहां से टूटेगा, डायरेक्ट वे से मैं करा रहा हूं, C H three C O H में कन्वर्ट होगा, इधर भी C H O group generate हो जाएगा। अब ये किस कंडीशन को फॉलो करता है, हमें ये बोला है रेस्पेक्टिवली बताना है पी और आर। तो पी को फॉलो करता है कि नहीं करता, पी और आर। पी बोल रहा है कि पी और R upon ozonolysis product Q and S respectively the molecular formula Q and S, ये होगा C eight H eight O. तो ये फॉर्मूला हो गया आपके पास सी एट एच एट ओ का, देख लें सी एट एच एट ओ का। अब ये कंपाउंड क्या हाइड्रोला, ये जो रिएक्शन दे रहा है कि एल्डिहाइड विदाउट अल्फा हाइड्रोजन है, हेलोफॉर्म देगा, क्योंकि कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ये कर रहा है ना, क्योंकि एल्डिहाइडिक ग्रुप है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, C H three C O skeleton absent है, तो इसका मतलब ये क्यों वाली कंडीशन को फॉलो कर रहा है, तो फर्स्ट प्रोडक्ट ये हो सकता है। सेकंड की बात करें, सेकंड में आपको बोला हुआ है कि सेकंड का अगर मैं हाइड्रोलाइसिस करवाऊंगा तो जो प्रोडक्ट बनेगा, मैं डायरेक्ट इसका यहां से सॉरी ओजोनोलाइसिस करवाऊंगा तो ये वाला प्रोडक्ट बनेगा C C H three double bond O और ये सी एच थ्री, ये लो। क्या ये C H three C O skeleton present है? ये रहा, हेलोफॉर्म टेस्ट दे देगा। Have alpha hydrogen with respect to carbonyl group, alpha hydrogen है कार्बोनिल ग्रुप के, तो ये फॉलो कर रहा है, तो ये किसको फॉलो कर रहा है? एस को फॉलो कर रहा है, तो इसका मतलब फर्स्ट तो आंसर हो जाएगा, फर्स्ट होगा। फर्स्ट पी और आर है, ये पी और ये आर, पी और आर से जो कंपाउंड बन रहा है सी एट एच एट ओ, वो कंडीशन को फॉलो कर रहा है जैसा क्वेश्चन में हमें बताया गया है। सेकंड को चेक करूं, सेकंड को चेक करूंगा तो पहला जो बनाएगा वो ये बनाएगा ओजोनोलाइसिस से C H three C O H और साइड में बन जाएगा एच सी ओ एच। इसकी बात करें, ये फॉर्मूले को फॉलो करता है, तो क्या ये aldehyde without alpha hydrogen? Definitely aldehyde है without alpha hydrogen. C H three C O skeleton absent, ठीक है, ये किसको फॉलो कर रहा है? क्यू को फॉलो कर रहा है। फिर दूसरा बोला है तो ये तो क्यू को फॉलो कर रहा है, इसका हाइड्रोलाइसिस करवाएं तो इसका हाइड्रोलाइसिस, सॉरी हाइड्रोलाइसिस नहीं, ओजोनोलाइसिस करवाएं, इसका ओजोनोलाइसिस करवाएं तो आपके पास आ जाएगा सी ओ सी एच थ्री। ये भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूले को फॉलो कर रहा है, C H three C O skeleton present है, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो ये भी फॉलो कर रहा है, मतलब ये फॉलो कर रहा है एस को, तो सेकंड भी ऑप्शन में हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट और सेकंड तो हो गया। अब बात करते हैं थर्ड ऑप्शन की। थर्ड ऑप्शन की बात करें तो थर्ड में ये बनेगा, थर्ड का ओजोनोलाइसिस करवाऊंगा तो सी एच थ्री और ये सी ओ एच फॉलो कर रहा है, फर्स्ट वाले क्यू वाली कंडीशन को फॉलो कर रहा है। इसकी बात करें ये सी एच थ्री और ये double bond O C H three, ये बनेगा इसके ओजोनोलाइसिस से। तो ये वाला C H three C O skeleton present है, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो ये भी फॉलो कर रहा है, तो थर्ड भी आंसर हो जाएगा। फिर बात करते हैं फोर्थ की। फोर्थ का अगर मैं करवाऊं तो ये बनेगा ओजोनोलाइसिस से, ये बन जाएगा और इधर बन जाएगा, इससे जो इसके ओजोनोलाइसिस से बनेगा वो ये वाला बनेगा। तो ये भी फॉलो कर रहा है, एल्डिहाइड है, अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट है, C H three C O C H three skeleton absent है और ये सेकंड को फॉलो कर रहा है, तो ये भी हो जाएगा। तो आंसर जो जाएगा इसमें फर्स्ट भी जाएगा, सेकंड भी जाएगा, थर्ड भी जाएगा, फोर्थ भी जाएगा। एक सिंपल सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन में कोई बहुत बड़ा कंसेप्ट नहीं पूछा, आपको ओजोनोलाइसिस करवाना था और ओजोनोलाइसिस करवाने के बाद जो कंपाउंड बन रहा था सी एट एच एट ओ, उसको देखना था कि वो इन कंडीशंस को फॉलो करता है नहीं या नहीं करता। तो इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। ये लो, the Fischer presentation of D glucose is given below. आपको ये डी ग्लूकोज का फिशर प्रोजेक्शन दिया हुआ है, फिशर प्रेजेंटेशन दिया हुआ है। The correct structures of beta L glucopyranose is are. मतलब आपको साइक्लिक पायरेनोज फॉर्म में बताना है कि बीटा एल ग्लूकोपायरेनोज का स्ट्रक्चर क्या होगा, वो आपको बताना है। देखो ऐसे क्वेश्चन सोल्व है कैसे करते हैं उसको देखें। ऐसे क्वेश्चन बहुत सिंपल वे में सोल्व होते हैं, अगर थोड़ा सा भी आपको कंसेप्ट आता है तो ये बहुत सिंपल वे में क्वेश्चन सोल्व हो जाते हैं। आपको दिया हुआ है डी ग्लूकोज, तो देखो ना इधर डी ग्लूकोज और एल ग्लूकोज होते हैं मिरर इमेज। डी ग्लूकोज और एल ग्लूकोज एक दूसरे के क्या होते हैं, mirror image, pair of enantiomer. इसका मतलब ये हुआ कि बीटा डी ग्लूकोज और beta L glucose also mirror image to each other. Beta D glucose और बीटा एल ग्लूकोज भी क्या होंगे, एक दूसरे के क्या होंगे, मिरर इमेज होंगे। अब आपको बीटा डी ग्लूकोज बनाना है या अल्फा डी ग्लूकोज बनाना है, और बता देता हूं, अल्फा डी ग्लूकोज और अल्फा एल ग्लूकोज, ये भी क्या होंगे, मिरर इमेज होंगे। तो जब भी आपको ऐसी स्ट्रक्चर बनानी है तो आप एक स्ट्रक्चर को ध्यान रखें। बीटा डी ग्लूकोज की मैं स्ट्रक्चर बनाता हूं, आपको ये तो पता होगा कि साइक्लिक स्ट्रक्चर बनता है, तो मैं ये भी बता देता हूं। चलो देखो, सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच और ये C H two O H, बाकी ग्रुप लगे हुए हैं, O H H O H H H O H और ये ओ एच एच, ये स्ट्रक्चर आपको दी हुई है। यहां से ये साइक्लिक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करता है, हेमी एसिटल बनता है। तो यहां से एक नया कायरल सेंटर यहां पे जनरेट हो जाता है और उस पे दो पॉसिबिलिटी आपके पास आ जाती है कि वहां पे OH एक बार उधर गया और ये H बाकी स्केलेटन एजिट रह गया, OH इधर से इसके इसके बीच में ऑक्सीजन आ गया, H बाकी ये ग्रुप एजिट रह गए, ये लो। अब इसमें जो OH है ना वो दूसरी साइड भी जा सकता है। एक बार OH उधर गया, नया कायरल सेंटर हुआ है, sp2 पे आपने रिएक्शन करवाई है तो आपको पता है sp2 पे कायरल सेंटर जनरेट हुआ है यहाँ पे, तो ये OH दोनों तरफ जा सकता है, जिसको हम एनोमेरिक कार्बन बोलते हैं। तो दूसरी पॉसिबिलिटी है कि ये OH इस साइड आ जाए, ये OH और ये H, बाकी आपको एजिट रखना है जैसा आपने यहाँ पे बनाया है, H ये O, these are not carbon, ये कार्बन नहीं है, केवल रिप्रेजेंटेशन है, OH H OH H H OH OH और ये H, ठीक है। अब यहां पे ये जो फॉर्म है, यहां पे OH लेफ्ट साइड में है और यहां OH राइट साइड में है। OH लेफ्ट साइड में है तो हम बोलते हैं बीटा फॉर्म और इसको हम बोलते हैं अल्फा फॉर्म। अब आपको बनाना है बीटा एल ग्लूकोपायरेनोज, ये पायरेनोज फॉर्म में आ गया, किस फॉर्म में आ गया, पायरेनोज फॉर्म। तो मैं ये बोल रहा हूं कि अगर आप इससे बीटा डी ग्लूकोज बना लो तो बीटा डी ग्लूकोज ये वाला बन गया ना beta form, beta D glucose की जो मिरर इमेज होगी ना वो होगी बीटा एल ग्लूकोज पायरेनोज। हमें ये ग्लूकोज बोला है या मैं ये बोल दूं बीटा डी ग्लूको पायरेनोज Mirror image beta L glucopyranose, ये भी मिरर इमेज होगी बीटा डी ग्लूकोपायरेनोज और बीटा एल ग्लूकोपायरेनोज। तो इसको हमने ये बीटा फॉर्म बना लिया, इस बीटा फॉर्म की जो मिरर इमेज होगी वो हो जाएगी बीटा एल ग्लूकोपायरेनोज। अब आपको साइक्लिक स्ट्रक्चर में अरेंज करना है तो इसको मैं साइक्लिक स्ट्रक्चर में अरेंज कर देता हूं। क्लियर? इसको मिटा देता हूं मैं एक बार। ये आपकी बीटा फॉर्म है, ठीक है। अब इस बीटा फॉर्म को मैं अरेंज करता हूं पायरेनोज फॉर्म में। देखो जो लेफ्ट साइड है वो अबाउ द प्लेन जाएगा, लेफ्ट में OH है तो ये ऊपर की तरफ जाएगा और राइट साइड वाला नीचे की तरफ जाएगा H। फिर दो नंबर पे ऊपर H, नीचे OH, इधर तीन नंबर पे ऊपर OH, फिर H, फिर यहां भी H और ये OH, फिर ये CH2OH ऊपर की तरफ जाएगा। मतलब मैंने इससे बनाई है ये वाली फॉर्म। कैसे बनाया? लेफ्ट अबाउ दिखाना है और राइट वाला जो ग्रुप है वो आपको बिलो दिखाना है। अबाउ द प्लेन और बिलो द प्लेन आपको दिखाना है, वो मैंने बना दिया। आप डायरेक्ट भी ध्यान रख सकते हैं, एक स्ट्रक्चर से आप सभी स्ट्रक्चर बना सकते हैं। मैंने बनाया ये है बीटा डी ग्लूको पायरेनोज, ये वाला ना, इसको आप याद रख सकते हैं ऐसे A B A B A B type से, A B A B type से आप याद रख सकते हैं। यहां इस ए का मतलब है अबाउ और बी का मतलब है बिलो। ये याद रखने का तरीका बता रहा हूं भैया। बीटा डी ग्लूकोज को आप डायरेक्टली याद रख सकते हैं ए बी ए बी टर्म से, मतलब ए बी, ए का मतलब अबाउ, बी का मतलब बिलो। देखो OH, OH के रेस्पेक्ट में है, with respect to OH, OH के रेस्पेक्ट में देखो above below above below above below, तो ये ए बी ए बी के रेस्पेक्ट में आपको देखना है। अब ये है बीटा डी ग्लूकोपायरेनोज, मैं बोल रहा हूं इसकी जो मिरर इमेज होगी ना वो क्या होगी, बीटा एल ग्लूकोपायरेनोज। तो जस्ट इसका अपोजिट जो होगा वो होगा बीटा एल ग्लूकोपायरेनोज। तो वो क्या होगा देखो, जस्ट उस OH ऊपर है तो नीचे कर दो, OH ये H, उसमें OH ऊपर चला जाएगा, H नीचे आ जाएगा, इसमें OH नीचे आ जाएगा, OH ऊपर चला जाएगा, फिर OH ऊपर H नीचे, फिर यहां CH2OH और ये H। ऐसी अगर फॉर्म देखोगे तो ऐसी फॉर्म आपको मिलेगी फोर्थ ऑप्शन में, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फोर्थ। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं।
Which of the following statement is are true? ये क्वेश्चन भी बिलोंग कर रहा है Bio-molecule से, JEE एडवांस 2019 में क्वेश्चन आया है। Oxidation of glucose with bromine water give glutamic acid. तो देखो ग्लूकोज जो है, मैं बात कर लेता हूं, ग्लूकोज हमने अभी ये बोला सी एच ओ, ये C H two O H, O H H O H H, ये है डी ग्लूकोज। इसकी अगर रिएक्शन कराओगे ब्रोमीन वाटर से तो बनता है ये सी एच ओ ऑक्सीडाइज हो जाता है सी ओ एच में, बाकी एजिट रह जाता है। इस कंपाउंड का नाम होता है ग्लूकोनिक एसिड। पहला स्टेटमेंट क्या बोला आपको? Oxidation of glucose with bromine water give glutamic acid. ना, ग्लूटेमिक एसिड नहीं बनता है, क्या बना है? Gluconic acid. ग्लूटेमिक एसिड तो इसको बोलते हैं। ग्लूटेमिक एसिड की स्ट्रक्चर क्या होती है? ग्लूटेमिक एसिड होता है C O H C H N H two C H two C H two और ये C O H. This is glutamic acid. ये क्या है? ग्लूटेमिक एसिड है। तो इसकी बात नहीं कर रहे अपन यहाँ। ग्लूटेमिक एसिड है जो कि एक टाइप ऑफ एमिनो एसिड है, एसिडिक एमिनो एसिड का एग्जांपल है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो गया। सही कब होता? Oxidation of glucose with bromine water give gluconic acid लिखता तब सही होता। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत। क्लियर? नेक्स्ट देखें, सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं। The two six member cyclic hemiacetal form of D glucose और कॉल्ड एनामर्स। एनोमर्स डेफिनेटली एनोमर्स बोलते हैं क्योंकि साइक्लिक फॉर्म, जैसे मैंने अभी पीछे वाले क्वेश्चन में बीटा डी ग्लूकोज बनाना बताया है, तो वो बताया A B A B trick से हमें बनाना है O H H O H H O H H O H H और ये C H two O H और ये एच, ये बनाया beta D glucose. Two six member cyclic hemiacetal, तो एक तो ये बना, दूसरा यहां मैंने चेंज किया था इस पे, अभी जो पीछे वाले क्वेश्चन में बनाया, तो दूसरा बनेगा ये वाला, बाकी एजिट रह जाएंगे, ये सी एच टू ओ एच और ये H H O H O H H O H और ये ओ एच नीचे और ये एच, इसमें मैंने चेंज कर दिया। तो इस कार्बन को, हेमीएसिटेल वाले इस कार्बन को हम बोलते हैं एनोमेरिक कार्बन। क्या बोलते हैं? एनोमेरिक कार्बन। और एनोमेरिक कार्बन पे चेंज हुआ है इसमें OH ऊपर है, इसमें OH नीचे है, बाकी सभी सेम है, तो इसको हम बोलते हैं these are, ये है अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज और अल्फा डी ग्लूकोज में जो रिलेशन होता है ना, उसको बोलते हैं हम एनोमर्स। तो कॉल्ड एनोमर्स स्टेटमेंट क्या है, सही है, क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, Monosaccharide can not be hydrolysed to give polyhydroxy aldehyde and ketone. Simple सा है, हम क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं कार्बोहाइड्रेट का on the basis of hydrolysis, तो हम बोलते हैं मोनोसेकेराइड का फर्दर हाइड्रोलाइसिस नहीं होता है। डाई सेकंड पढ़ते हैं हम ओलिगोसेकेराइड। ओलिगोसेकेराइड वो कार्बोहाइड्रेट जो हाइड्रोलाइसिस से टू से लेके नाइन तक मोनोसेकेराइड यूनिट देते हैं, मतलब वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट में हाइड्रोलाइज्ड होते हैं, तो ये स्टेटमेंट सही है। Hydrolysis of sucrose give dextrorotatory glucose and levorotatory fructose. ये पीछे मैंने रिएक्शन बताई है कि सुक्रोज का जो सुक्रोज खुद है वो तो होता है डेक्स्ट्रोरोटेटरी, बट इसका हाइड्रोलाइसिस जब करवाते हैं तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनता है, फ्रक्टोज लीवोरोटेटरी और ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है। पीछे मैंने एक क्वेश्चन सोल्व कराया है, उसमें मैंने इस चीज को डिस्कस किया है डिटेल से, वही Solution यहाँ पे रहेगा। तो hydrolysis of sucrose give dextrorotatory glucose and levorotatory fructose, statement सही है। तो आंसर जाएगा वो जाएगा second, third, fourth. Clear. Next देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the correct option from the following. आपको यहां करेक्ट ऑप्शन क्या करना है, चूज करना है। नायलॉन सिक्स हैज एमाइड लिंकेज, ये Polymer वाले चैप्टर से क्वेश्चन है और बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, इसको भी एक्सप्लेन हम करते हैं। देखिए पहला बोला है कि nylon six has amide linkage, definitely amide linkage रखता है। देखो इधर ये जो कंपाउंड है C double bond O N H, ये वाला, ये नायलॉन सिक्स Polymer की मोनोमेरिक यूनिट है जिसको हम बोलते हैं कैप्रोलेक्टम। इसका हम हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं और हीट देते हैं, हाइड्रोलाइसिस एंड हीट, तो बनता है C O C H two five और ये एन एच, और इसका नाम है नायलॉन सिक्स, इसका नाम है नायलॉन सिक्स। तो अब हम बात करें कि एमाइड लिंकेज है या नहीं है, तो देखो पहले ये हाइड्रोलाइज हुआ, तो हाइड्रोलाइज यहां से टूटा, ये OH और ये H, तो इधर बना आपके पास C double bond O H, और इधर आपके पास सी एच टू फाइव और इधर ये एन एच, ऐसी यूनिट बनेगी बहुत सारी। फिर ये वापस से रिएक्ट करेगा तो पॉलीमराइजेशन होगा, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होगा, O H C O C H two five N H N H, यहां से ओ एच बाहर जाएगा, आगे बढ़ेगा तो इसका एच बाहर जाएगा, इधर से ओ एच बाहर जाएगा, आगे जैसे यूनिट ज्वाइंट होती जाएगी तो सी ओ ये C H two five N H, ये C O C H two five और ये एन एच। क्या ये एमाइड लिंकेज है? जी हाँ, ये एमाइड लिंकेज है। और कौन सी यूनिट बार बार रिपीट हो रही है, रिपीटिंग यूनिट कौन सी है? तो आप देखेंगे ये वाली जो यूनिट है, ये वाली यूनिट वापस से क्या हो रही है, रिपीट हो रही है, इसलिए इसको ऐसे रिप्रेजेंट हम कर देते हैं। तो इसका मतलब एमाइड लिंकेज रखता है। ओके, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। सेकंड बोला है Teflon is prepared by heating tetrafluoroethene in presence of persulfate catalyzed at high pressure. Teflon tetrafluoroethene CF2 double bond CF2, ये टेट्राफ्लोरोएथीन है। यहां पे जो आपको लिया है reagent persulphate catalyst at high pressure, definitely high pressure और परसल्फेट कैटलिस्ट से ये पॉलीमराइज होगा, CF2 और CF2 ये बनेगा, एडिशन पॉलीमराइजेशन यहां पे होगा और इस कंपाउंड का नाम है टेफ्लॉन। तो स्टेटमेंट सेकंड भी सही है। Cellulose has only alpha D glucose unit that are joined by glycosidic linkage. तो मैं बता दूं सेलुलोज अल्फा डी ग्लूकोज नहीं रखती है, cellulose have beta D glucose monomeric unit और have beta one four glycosidic linkage, ये वाली रखती है। तो स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया है, क्योंकि अल्फा डी ग्लूकोज नहीं रखता है, गलत। Natural rubber is polyisoprene containing trans alkene unit, नहीं जी, ये रखता है सिस एल्कीन यूनिट। कौन सी यूनिट रखता है? सिस एल्कीन यूनिट रखता है। एक्सप्लेन कर देता हूं, देखो इधर, तो फोर्थ स्टेटमेंट तो गलत हो गया है। स्टेटमेंट क्या है, ये गलत है। हमें कैसे देखो इधर, natural rubber is polyisoprene, definitely polyisoprene होता है। पॉलीआइसोप्रीन किसको बोलते हैं? C H two double bond C H, C H three double bond C H two, ये है आइसोप्रीन। जब ये पॉलीमराइज होता है, पॉलीमराइजेशन, जब इसका पॉलीमराइजेशन होता है तो बनता है ये सी एच टू और ये C H double bond C H C और ये सी एच थ्री, ये यूनिट इसको बोलते हैं पॉली आइसोप्रीन, इसका नाम है पॉली आइसोप्रीन। बट ये जुड़ती कैसे है? तो देखो इस डबल बॉन्ड के रिगार्डिंग ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म अराइज हो रही है। तो ये जो कार्बन है ये सी एच टू, ये वैलेंसी फ्री कर दी, इस कार्बन पे एक एच है, डबल बॉन्ड, ये कार्बन और ये सी एच टू की वैलेंसी फ्री कर दी और ये सी एच थ्री। तो जहां से लिंकेज हो रहा है ना, इधर से और इधर से, ये दोनों सेम साइड है, one two three four, one four cis poly isoprene is natural rubber. One four cis polyisoprene है ना, वो नेचुरल रबर है। यहां बोला है कि ट्रांस, ट्रांस नहीं है, ये सिस रखती है, ट्रांस में तो घाटा पार्चा बन जाएगा, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी गलत है। जो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फर्स्ट और सेकंड, थर्ड और फोर्थ दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, गलत है। ठीक है, नेक्स्ट देखें, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। मैचिंग टाइप क्वेश्चन है और कॉलम आपको कॉलम फर्स्ट, कॉलम सेकंड और कॉलम थर्ड, आपको तीन कॉलम दिए हुए हैं। और ये क्वेश्चन आया है JEE 2017 में, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और ये JEE ने पहले बार तीन कॉलम के कंसेप्ट पे क्वेश्चन दिया था, बट क्वेश्चन बहुत इजी है। आप इसको अगर कंसेप्चुअल आपको आती है सारी रिएक्शन तो आप इसको इजी वे में सॉल्व कर सकते हो। देखते हैं क्वेश्चन में क्या है। आपको कॉलम फर्स्ट में दिया हुआ है टोलुइन, एसिटोफिनोन, बेंजिल्डिहाइड और फिनोल।
आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर 14, 15 और 16 का by appropriate matching the information given in three columns of the following table. Column first, second, third contain starting material, reaction condition and type of reaction. First पे तो है स्टार्टिंग मटेरियल आपको क्या लेना है, सेकंड में आपको रिएक्शन कंडीशंस दी हुई है और थर्ड में टाइप ऑफ रिएक्शन दिया हुआ है। उसके बाद आपको क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। जैसे 13 नंबर क्वेश्चन है, the only correct combination that give two different carboxylic acid, कि किसमें दो डिफरेंट Carboxylic Acid का फॉर्मेशन होगा। ओके, तो क्वेश्चन आपने देख लिया है। अब हम इसके Solution की बात करें तो थोड़ा सा मुझे लंबी प्रोसेस है तो बोर्ड पे जगह चाहिए। देखें, करें सोल्व, एक एक सीक्वेंस को सोल्व कर लेते हैं, पता लग जाएगा क्या है। पहला है आपको टोलुइन दिया हुआ है, ठीक है। टोलुइन किसके साथ रिएक्शन करेगा? NaOH Br2 के साथ नहीं करेगा, बेस के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, तो सेकंड रिएक्शन होगी Br2H mu से। तो Br2H mu से फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन हुआ, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, FRS का मतलब है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, और आपके पास बन जाएगा CH2Br और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हुई। तो फर्स्ट, सेकंड में आपके पास आएगा सेकंड रिएजेंट ये वाला, और वहां हुई है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। फर्स्ट का तो ये हुआ। सेकंड की बात करें एसिटोफिनोन, तो एसिटोफिनोन इस कंपाउंड को बोलते हैं COCH3, ये है एसिटोफिनोन। ओके, इसकी रिएक्शन करवानी है आपको, किससे रिएक्शन करेगा ये? एसिटोफिनोन है, हेलोफॉर्म स्केलेटन इसमें प्रेजेंट है, NaOH Br2 के साथ रिएक्शन करेगा, NaOH और Br2, रिएक्शन का नाम है हेलोफॉर्म। तो हेलोफॉर्म में इसका हेलोफॉर्म बन जाएगा CHBr3, और जो पीछे स्केलेटन बना उसका सॉल्ट बन जाएगा PHCO minus Na plus, ये सॉल्ट बन जाएगा। ठीक है, तो सेकंड जो रिएजेंट है, सेकंड उसके बाद रिएक्ट कर रहा है ये फर्स्ट से, और रिएक्शन जो हुई है यहां पे वो ये हैलोफॉर्म एस। थर्ड बेंजल्डिहाइड, रिएक्ट करेगा एसिटिक एनहाइड्राइड और एसीटेट से। पीछे एक कंसेप्ट में मैंने, एक क्वेश्चन में मैंने इस कंसेप्ट को डिस्कस भी किया है, पर्किन रिएक्शन यहाँ पे रिएक्शन होगी। और ये वाली जो है C H three C O का होल ट्वाइज ओ और C H three C O minus और ये पोटेशियम, रिएक्शन का नाम है पर्किन कंडेंसेशन, रिएक्शन होगी पर्किन कंडेंसेशन। और मैंने बोला था पर्किन रिएक्शन में सी एच ओ ग्रुप किसमें कन्वर्ट होता है, C H double bond C H C O H में, और साइड में एक एसिड और बनता है C H three C O H. तो थर्ड जो बेंजल्डिहाइड है, थर्ड वाला है वो थर्ड, उसके बाद इधर थर्ड रिएजेंट से रिएक्ट कर रहा है और उधर आपके पास हुई condensation reaction P. Fourth phenol की रिएक्शन है, कोल्बे रिएक्शन है ये फिनोल, और ये C O two N A O H reaction है aromatic electrophilic substitution, Kolbe reaction नाम है इसका, एनसीईआरटी की रिएक्शन है। और यहां पे OH और ये COH मतलब कार्बोक्सिलेशन, कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ गया तो कार्बोक्सिलेशन हो गया। तो इसका जो आंसर आएगा वो फोर्थ, यहां से आपने रिएक्ट किया, यहां भी फोर्थ, और उधर आपने ले लिया क्यों। अब आपको क्वेश्चन सोल्व करने हैं। देखें पहला जो क्वेश्चन बोला है वो बोला है the correct combination that give two different carboxylic acid. तो क्या दो डिफरेंट Carboxylic Acid इसमें मिले क्या अपन को? इसका नाम है सिनेमिक एसिड, इस एसिड का नाम है सिनेमिक एसिड और इसका नाम है एसिटिक एसिड। तो दो डिफरेंट Carboxylic Acid का कॉम्बिनेशन अपने पास, थर्ड थर्ड पी ऐसा ऑप्शन अपने पास सेकंड, तो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा सेकंड आंसर। ठीक है, फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की क्या है, वही सेम क्वेश्चन है, यहां पूछा है the only correct combination in which the reaction proceed through radical mechanism. तो मैंने बताया था फर्स्ट जो था वो फ्री रेडिकल से जा रहा था, ये फ्री रेडिकल टोलुइन Br2 ये वाला, और उसके बाद यहां से ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ये वाला बोला था, ऐसा option first second R, second is correct answer. Next same concept ही है, फिर वापस बोला है for the synthesis of benzoic acid the only correct combination is. तो देखो बेंजल एसिटोफिनोन की जब हेलोफॉर्म रिएक्शन मैंने करवाई है, हेलोफॉर्म रिएक्शन मैंने करवाई है, तो वहां बोला synthesis of benzoic acid, for the synthesis of benzoic acid, तो उसमें अपने पास ये सॉल्ट बना है, पीछे आप देखिए रिएक्शन जहां मैंने लिखी है वहां ये सॉल्ट बना है, और साइड में इसका हेलोफॉर्म बना है, तो इसको मैं अगर H प्लस डालूं तो बेंजोइक एसिड बन जाएगा। क्या बन जाएगा? बेंजोइक एसिड बन जाएगा। तो इसके लिए अगर करेक्ट कॉम्बिनेशन की बात करें तो एसिटोफिनोन, उसके बाद आपने करवाई सेकंड की फर्स्ट से NaOHBr2 से, और इस रिएक्शन को हमने बोला हेलोफॉर्म रिएक्शन। तो second first S, second first S है फोर्थ में, तो आंसर जाएगा फोर्थ। बहुत ही simple question but conceptual question. Next देखें 16 क्वेश्चन JEE एडवांस 2019 में आया है, लास्ट ईयर ही आया है और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। केवल क्वेश्चन को बड़ा देख के या इसकी लेंथ देख के घबराए नहीं, क्वेश्चन बहुत ईजी है। इसके रिगार्डिंग दो क्वेश्चन पूछे आपसे। Answer the following by appropriately matching the list based on the information given in the paragraph. List first indicate starting material and reagent of selected chemical reaction. List second give structure of compound that may be formed as a intermediate product and or final product from the reaction of list first. ये लिस्ट फर्स्ट है और ये लिस्ट सेकंड है। बोला कि ये लिस्ट सेकंड में जो आपको दिए हुए, लिस्ट फर्स्ट में दिए हुए हैं, वो लिस्ट सेकंड में कौन सा प्रोडक्ट बनेगा। जैसे हमें बोला हुआ है which of the following option has the correct combination considering list first and list second, कौन सा करेक्ट ऑप्शन सेट होगा। तो फर्स्ट को हम सोल्व कर लेते हैं, बाकी इसके इसमें मैच कर लेंगे। फर्स्ट में जितने रिएजेंट दिए हुए हैं उनसे स्टार्टिंग मटेरियल की हम रिएक्शन करवा देंगे, उसके बाद इनसे हम क्या कर लेंगे, मैच कर लेंगे। तो देखें क्वेश्चन को सोल्व करें तो आप हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि प्रोडक्ट क्या बनने वाले हैं। ठीक है, तो प्रोडक्ट फर्स्ट देखो, फर्स्ट में आपको दिया हुआ है ये वाला और यहां पे लगाया हुआ है CN और इधर लगा दिया आपके पास ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और ये वन टू, ये कार्बन। ओके, रिएक्शन कराई डाइबल से। डाइबल क्या करता है, cyanide, DIBAL cyanide, acid halide और एस्टर तीनों का रिडक्शन करता है कार्बो एल्डिहाइड में। वापस से मैं रिपीट कर रहा हूं, सुन लें, डाइबल साइनाइड, एस्टर और एसिड हैलाइड का रिडक्शन करता है किसमें, एल्डिहाइडिक ग्रुप में। तो ये यहां पे डाइबल पहले ये वाला रीजेंट है, डाइबल पहले तो करेगा उसका रिडक्शन साइनाइड का, तो साइनाइड का रिडक्शन करेगा तो पहले तो देखो फर्स्ट रीजेंट जो बनाना इसका जो आपको दिया हुआ है डाइबल, इसके साथ क्या रिएक्शन होगी वो देखें। इसके साथ अगर मैं रिएक्शन कराऊंगा तो सबसे पहले ये बनेगा, ठीक है, और इधर आपके पास बन जाएगा C double bond N H, ये बनेगा पहले H, H माइनस यहां क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा, इमीन बना देगा। अब डाइल्यूट HCl आपको दिया है ना, तो ये करेगा हाइड्रोलाइसिस, इसका भी करेगा हाइड्रोलाइसिस, ये क्या है, हेमिकीटेल, और उस इमीन का भी क्या करेगा, हाइड्रोलाइसिस, मतलब इसका हाइड्रोलाइसिस भी करेगा और इसका भी हाइड्रोलाइसिस करेगा। यहां से हाइड्रोलाइसिस होगा तो देखो H, H, O H, O H, एक ही कार्बन पे दो H, H2 क्या हो जाएगा बाहर, तो यहाँ एल्डिहाइड ग्रुप जनरेट, और वहां भी वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एल्डिहाइड में। तो सेकंड रिएजेंट से जो बनेगा वो ये वाला बन जाएगा CH2 और ये CH वो भी, और इधर भी COH। फिर इसकी रिएक्शन कराइए NaBH4 से, तो NaBH4 रिड्यूसिंग एजेंट है क्या बेटा, इस एल्डिहाइड ग्रुप को भी रिड्यूस करेगा, इसको भी रिड्यूस करेगा, क्या बना देगा CH2 और ये CH2OH, और इधर भी आपके पास बन जाएगा CH2OH। फिर आपसे बोला है कंसंट्रेट H2SO4, तो कंसंट्रेट H2SO4, कंसंट्रेट H2SO4 से बात करें तो यहां से ये कंसंट्रेट H2SO4 H plus इस पे अटैक करेगा, ये इस पे, इस पे घूमेगा और इसको क्या कर देगा, बाहर करेगा, और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बन जाएगा। यहां से ये कार्बन, ये कार्बन और ये ऑक्सीजन, और इधर से ये कार्बन और ये वाला बन जाएगा। मतलब यहां से फाइनली क्या करना है, H2O आपको बाहर करना है। अब ऐसा ऑप्शन आपको कहां दिया हुआ है, ऐसा ऑप्शन आपको दिया हुआ है आर में। कहां दिया हुआ है, आर में। तो इससे जो बनेगा वो कौन सा बन रहा है, आर बन रहा है। ओके, पहला क्लियर, पहले से जो बना वो क्या बना, आर बना। सेकंड की बात कर लेते हैं, ठीक है, नेक्स्ट देखें। सेकंड में, सेकंड की बात करें तो सेकंड में क्या दिया हुआ है, C H two, C H double bond C H two, और इधर दिया हुआ है सी ओ एच। इसकी रिएक्शन कराई पहले reductive ozonolysis, O three zinc H two O, तो यहां से टूट जाएगा ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो प्रोडक्ट जो बन जाएगा वो ये वाला बन जाएगा CH2 और ये COH और इधर आपके पास COH। उसके बाद NaBH4, तो NaBH4 carboxylic acid का रिडक्शन नहीं करता है। NaBH4 carboxylic acid और Acid Derivative में केवल एसिड हेलाइड का रिडक्शन करता है, बाकी किसी का रिडक्शन नहीं करता। हाँ, एल्डिहाइड ग्रुप का रिडक्शन करेगा। तो NaBH4, तो यहां बन जाएगा आपके पास CH2CH2OH और इधर आपके पास रह जाएगा C डबल बॉन्ड O और ये OH। फिर उसके बाद रिएक्शन करवाई है कंसंट्रेट H2SO4 से, तो यहां रिएक्शन होगी एस्ट्रीफिकेशन। कौन सी रिएक्शन? एस्ट्रीफिकेशन, Carboxylic Acid और एल्कोहल के बीच में। तो यहां से ये H2 क्या हो जाएगा बाहर, और यहां जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बन जाएगा CH2, ये CH2 और ये ऑक्सीजन और इधर से C डबल बॉन्ड O, ये वाला प्रोडक्ट बनेगा। ऐसा प्रोडक्ट अगर हम देखें तो ऐसा प्रोडक्ट हमारे पास बन रहा है। अच्छा, एक चीज और, आर, आर भी बना था और इसमें क्यू भी बना था। अभी हमने पीछे इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है तो इसमें हमारे पास क्यू भी बना था। अब अगर यहां बात करें तो यहां हमारे पास क्या-क्या बन रहा है, एक तो बन रहा है हमारे पास यू, सेकंड में यू बन रहा है, इसके अलावा हमारे पास CH2COH ये वाला S भी बन रहा है, ठीक है, ये दो प्रोडक्ट इसमें बनेंगे। क्लियर। अब बात करते हैं थर्ड की। थर्ड जो है वो है CH2Cl COOCH3। इसकी रिएक्शन करवाई KCN से, तो CN माइनस अटैक करेगा, Cl को क्या कर देगा बाहर, तो पहले बन जाएगा ये वाला CH2C ट्रिपल बॉन्ड N और ये COOCH3। इसके बाद इसका हाइड्रोलाइसिस और हीट, तो एस्टर का हाइड्रोलाइसिस भी हो जाएगा और इस साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस भी हो जाएगा। साइनाइड के हाइड्रोलाइसिस से भी Carboxylic Acid बनता है और एस्टर के हाइड्रोलाइसिस से भी Carboxylic Acid बनेगा, दोनों का हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा तो बन जाएगा CH2COH और ये COH। उसके बाद रिएक्शन करवाई है LiLH4 से, तो LiLH4 carboxylic acid का रिडक्शन करता है एल्कोहल में, तो यहां बनाएगा CH2 और ये रिड्यूस हो जाएगा CH2OH में और इधर भी CH2OH। फिर उसके बाद वापस से कंसंट्रेट H2SO4, तो अभी मैंने बोला था पीछे वाली फर्स्ट वाली रिएक्शन कि ये H2 क्या हो जाएगा बाहर और ये बन जाएगा और यहां आपके पास बन जाएगा ये कार्बन, ये कार्बन और ये ऑक्सीजन और ये कार्बन, ठीक है, ये वाला बन जाएगा। अब देखिए इसमें क्या क्या बना हमारे पास, एल्डिहाइडिक ग्रुप और Carboxylic Acid की बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे अपने पास बना है थर्ड में केसीएन में पहले बना हाइड्रोलाइसिस हो गया, COH ऐसा ग्रुप बना है अपने पास, दो COH आए तो T बना है, इसके अलावा दो OH वाला मतलब Q भी बना है, और उसके बाद फाइनल प्रोडक्ट क्या बना है, R भी बना है, ठीक है। और ये इसमें हमने इसमें P भी बना था, जो पीछे रिएक्शन मैंने करवाई है उसको आप देखिए, इसमें P भी बना था जब मैंने इसका सबसे पहले ओजोनोलाइसिस करवाया। तो फिर बात करते हैं फोर्थ की। फोर्थ की बात करें तो फोर्थ है अपने पास, इधर दिया हुआ आपको C ester group C O M E और एक दिया हुआ है आपको ये सी ओ एम ई। इसकी रिएक्शन करानी है L I L H four से, रिडक्शन, रिडक्शन होगा तो वो भी कन्वर्ट हो जाएगा C H two O H में, और ये भी कन्वर्ट हो जाएगा C H two C H two O H में। तो इसका मतलब एक प्रोडक्ट तो अपने पास ये वाला बन चुका है, इसमें क्यू बना है। फिर कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर से, तो वही सेम रिएक्शन, ये एच टू क्या हो जाएगा बाहर, और क्या बनेगा ये लो, तो ये वाला प्रोडक्ट भी बना है इसमें आर। ओके, चारों को मैंने सोल्व कर दिया है, सिंपल रिएक्शन है, सारी एनसीईआरटी की रिएक्शन है, कोई किसी रिएक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, इसलिए मैंने ज्यादा फोकस यहाँ पे नहीं किया है। अब हम क्वेश्चन पे बात करते हैं कि क्वेश्चन पे हमारे पास कैसे सोल्व होगा, ठीक है। रिएक्शंस मैंने सारी सोल्व कर दी है, अब क्वेश्चन पे आते हैं वापस से, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, which of the following option has the correct combination considering list first and list second. Third में क्या T और U बना है? गलत है, थर्ड में T Q R बना है। फोर्थ में Q और R बना है, डेफिनेटली फोर्थ में Q और R बना है तो फोर्थ सही है। थर्ड में S और R बना है, थर्ड में नहीं, T Q R बना है। फोर्थ में Q U बना है, नहीं बना, तो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा सेकंड। ओके, अब मैं बात करता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करेंगे, सेम इसी कंसेप्ट से उसी को सोल्व करेंगे। उसमें क्या बना है अपने पास, वही सेम क्वेश्चन है, which of the following option has the correct combination considering list first and list second. तो जो मैंने अभी पीछे सॉल्व किया है क्वेश्चन उसी के अकॉर्डिंग देखो, यहां बोल रहा है कि सेकंड पीएसटी, क्या सेकंड में पीएसटी बना, तो पीछे अपन ऑप्शन चेक करते हैं, सेकंड में यूएसपी बना है जो कि सही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, वापस से देखते हैं, आगे बोला है सेकंड में पीएसयू बना है, ऑप्शन चेक करते हैं, तो देखिए सेकंड में पीएसयू बना है, इसका मतलब ये वाला सही है। और ऑप्शन चेक करते हैं, फर्स्ट में एस क्यू आर बना है, फर्स्ट में हमारे पास क्यू और आर बना तो गलत हो गया। फोर्थ ऑप्शन को चेक करें, फर्स्ट में क्यू टी यू बना है, तो देखो फर्स्ट में क्यू टी यू बना है क्या, नहीं बना, तो इसका आंसर जो जाएगा नेक्स्ट वाले इसका आंसर आएगा वो भी जाएगा सेकंड, दोनों में ही सेकंड आंसर आएगा। क्वेश्चन सोल्व करें, उसके बाद पैराग्राफ टाइप का क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं बेटा, in the following reaction sequence the amount of D in gram formed from 10 mole of acetophenone. ये 10 मोल एसिटोफिनोन आपको लिया है, ये रिएक्शन सीक्वेंस दी हुई है। The yield percentage corresponding to the product in each step is given in the parenthesis, मतलब आपको कितना बना है, कौन सा कितना परसेंटेज बना है वो आपको दिया हुआ है, ठीक है। और तो आपको बताना है अमाउंट ऑफ डी 100% इसका कितना अमाउंट बनेगा। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, इसको हम सिंपल से तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। इसके 10 मोल लिए हैं, एसिटोफिनोन के कितने मोल लिए हैं, 10 मोल लिए हैं। तो देखो इधर CO और ये CH3, रिएक्शन करवाई NaOBr और ये हाइड्रोलाइसिस, तो हेलोफॉर्म, तो Carboxylic Acid बन जाएगा। पहले बना सॉल्ट CONA और बना CHBr3, फिर ये H3O plus दिया हुआ है ना आपको, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, Carboxylic Acid में। तो इसके आपको दिए हुए हैं 10 मोल, यील्ड बोल रहा है 60%, तो 10 मोल का 60% का मतलब हो गया कितना, 6 मोल। 60% का मतलब कितना मोल हो गया, 60% बना है, इसका मतलब 6 मोल कन्वर्ट हो गया। फिर इसकी रिएक्शन कराई NH3 और हीट से, तो बेंजेमाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा CONH2। ये बोल रहा है यहां से जो यील्ड आई है वो आई है 50%, मतलब 6 मोल थे, 6 मोल के 50% कितने हो गए, 3 मोल, 3 मोल बन जाएगा। फिर इसकी रिएक्शन कराई Br2KOH से, हाफमान ब्रोमेमाइड, हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन होगी, हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा, NH2। अब हाफमैन ब्रोम इसमें इसका परसेंटेज बोला है कितना, C, मतलब 50%। 50% किसका, 50% बोला है कि आपके पास 3 मोल थे, 3 मोल का 50% मतलब 1.5 मोल ये बन गया। अब इसकी रिएक्शन करवाई है NH2 की, और ये वाला जो प्रोडक्ट आया वो आया 1.5 मोल। इसकी रिएक्शन कराई Br2 3 इक्विवेलेंट ACOH, तो होगा ट्राई ब्रोमिनेशन। क्या हो जाएगा, ट्राई ब्रोमिनेशन। और ट्राई ब्रोमिनेशन के बाद जो प्रोडक्ट बनेगा वो NH2Br, Br और ये Br, ये आपका। और बोल रहा है इसकी यील्ड कितनी बोल रहा है, 100% यील्ड आई है, तो 1.5 मोल थे वो पूरे के पूरे कन्वर्ट हो गए, मतलब प्रोडक्ट की जो मोल आया है वो 1.5 मोल आया है। तो जो फाइनल प्रोडक्ट हमने आइडेंटिफाई कर लिया, फाइनल प्रोडक्ट के मोल कितने बनेंगे वो हमने आइडेंटिफाई कर लिया, वो बनेंगे 1.5 मोल। क्लियर। अब क्वेश्चन देखते हैं कि the percentage yield of corresponding the product in each step is given in the parenthesis जो दिया हुआ है उसकी बात कर ली। अब हमें बताना है कि amount of D in gram, D का कितना अमाउंट है इन ग्राम। तो हमें पता है डी का मोल कितना है 1.5, तो mole into atomic mass of D, तो हमें मिल जाएगा कि gram of D, amount of D हमें मिल जाएगा। अमाउंट ऑफ डी निकालना है तो मोल, मोल कितना है 1.5 और एटॉमिक मास ऑफ डी या molecular weight of D, sorry यहां मैं बोल दूं मोलिकुलर वेट ऑफ डी, तो डी का मोलिकुलर वेट निकाले तो उसके लिए आपको दिया हुआ है हाइड्रोजन का इतना, कार्बन का इतना, नाइट्रोजन का इतना, ऑक्सीजन, ब्रोमीन, इनका इतना दिया हुआ है। तो इस फॉर्मूले का, इस कंपाउंड का यदि आप एटॉमिक मास निकालोगे या मोलिकुलर वेट निकालोगे तो वो आएगा 330। आप इसे ऐड कर लें, होपफुली सभी को मोलिकुलर वेट कैलकुलेट करना आता होगा। तो यहां पे 1.5 इंटू 330 तो आपके पास आ जाएगा 495। It is correct answer. Okay, ये ग्राम में इसका अमाउंट आ जाएगा। ये क्वेश्चन आया है JEE एडवांस 2018 में। नेक्स्ट देखते हैं, that's a final question. Scheme first second describe the conversion of P to Q, P to Q, R to S और S to T।
Scheme describe the synthesis of T from Q and S, the total number of Br atom in a molecule of T. T में कितने मॉलिक्यूल के Br के हैं? तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए बात करें, बात करते हैं P की। एनिलीन रिएक्शन वही घुमा घुमा के वापस आ रही है, NH2, Br2, XS और H2O, मतलब क्या होगा बेटा? ट्राई ब्रोमिनेशन। क्या हो जाएगा? ट्राई ब्रोमिनेशन। तो पहले बन जाएगा ये वाला NH2, Br, Br और ये Br। उसके बाद डायजोनियम सॉल्ट NaNO2 और HCl, तो ये डायजोनियम सॉल्ट बन जाएगा N2 प्लस Cl माइनस, ठीक है। तो यहां पे बन जाएगा N2Cl Br और ये Br और ये Br। फिर उसके बाद रिएक्शन कराइए CuCN KCN से। रिएक्शन का नाम क्या है बेटा? सैंडमायर रिएक्शन। तो यहां क्या जुड़ जाएगा? CN, ये लो। उसके बाद करवाया हाइड्रोलाइसिस H3O और हाइड्रोलाइसिस, CN का हाइड्रोलाइसिस कराओगे तो किसमें जाएगा? COH में कन्वर्ट हो जाएगा। तो COH, ये Br, ये Br और ये Br। उसके बाद रिएक्शन कराइए SOCl2 और पिरिडीन से। तो SOCl2 और पिरिडीन से, SOCl2 in presence of pyridine, तो यहाँ OH की जगह Cl सप्लाई कर देगा और फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा वो आएगा COCl Br, ये Br और ये Br। ये प्रोडक्ट आ जाएगा। क्यों? आपका मेजर प्रोडक्ट आ जाएगा, ठीक है। फिर रिएक्शन करवानी है R की और बनेगा S मेजर, दूसरी रिएक्शन। तो P से Q बना। दूसरी रिएक्शन की बात करते हैं, स्कीम टू R की रिएक्शन करवानी है ओलियम से, NaOH से, और यहां ठीक है ये प्रोडक्ट आ गया अपना Q। तो मैं Q प्रोडक्ट को यहां मेंशन कर देता हूं, बाकी ठीक है। तो Q प्रोडक्ट अपना आया है ये वाला, सी ओ ये C L, B R, B R और बी आर, ये क्यू प्रोडक्ट अपने आइडेंटिफाई कर लिया। बाकी दूसरे कर लेते हैं आइडेंटिफाई। इसकी बात करें तो ओलियम, बेंजीन ओलियम मतलब H two S two O seven oleum, और ये करता है सल्फोनेशन। क्या करता है? सल्फोनेशन। एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का एग्जांपल है ए आर एस ई। तो बनेगा एस ओ थ्री एच। फिर इसकी रिएक्शन कराई एन ए ओ एच और हीट से, तो यहां फिनोल का प्रिपरेशन है, OH जुड़ जाएगा, O माइनस, बेसिक मीडियम में रिएक्शन हुई तो पहले फिनोक्साइड आयन बनेगा, O माइनस Na plus side में बन जाएगा Na2SO3, फिर दिया है H प्लस, तो ये फिनोल में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर फिनोल की रिएक्शन करवाई है Br2 और CS2 से, Br2 और CS2 से, तो यहां मैं बता देता हूं क्या होता है, मोनो ब्रोमिनेशन, और मेजर बनाना है तो पैरा पोर्शन पे इसके क्या लग जाएगा, Br जुड़ जाएगा। ये लो, ये भी एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो ये आ गया अपने पास S मेजर प्रोडक्ट, ठीक है। तो S को लिख देते हैं, S आपके पास मेजर प्रोडक्ट आया वो ये वाला आ गया, OH और Br। अब बोल रहा है कि S की रिएक्शन करवानी है, तो S प्रोडक्ट आया अपने पास ये वाला OH और ये Br, इसकी रिएक्शन करवानी है किससे, NaOH से। तो एसिड बेस रिएक्शन, H को हटा लेगा, ये बन जाएगा सॉल्ट, और यहां पे ये Br और ये O माइनस Na प्लस। फिर रिएक्शन करवानी है Q से, तो Q जो प्रोडक्ट बना वो अपने पास ये वाला बना था, ठीक है, ये C डबल बॉन्ड O और ये Cl, और यहां पे Br, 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 ये वाला कौन था, Q। तो यहां पे होगा एसाइल न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, और एसाइल न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगा तो ये अटैक करेगा, ये यहां से यहां, अगली स्टेप में ये वापस घूमेगा और Cl को क्या कर देगा, बाहर यहां से कर देगा, और फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा वो ये वाला आ जाएगा, Br O, C double bond O, और यहां आपके पास बी आर, बी आर और ये बी आर। आपसे पूछा था कि the total number of B R atom in a molecule of T, ये वाला आपके पास क्या बना है, टी बना है। इसमें बी आर एटम 1, 2, 3 और 4, इसका मतलब total number of B R atom कितने आए, 4। तो आंसर जो जाएगा, इंटीजर टाइप का क्वेश्चन था, वो जाएगा फोर्थ। तो स्टूडेंट ये बात थी topic N containing acid, acid derivative, polymer, biomolecule, chemistry in everyday life से जितने क्वेश्चन 2016 से 2019 तक आए हुए थे वो सभी मैंने सोल्व करा दिए। आपने देखा होगा कि क्वेश्चन बहुत ही बेसिक कंसेप्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं पिछले 3-4 सालों में, कोई बहुत ज्यादा डीपली कंसेप्ट नहीं पूछ रहा। एनसीईआरटी का कंसेप्ट अगर आपका बहुत ज्यादा स्ट्रोंग है, आपको रिएक्शन मैकेनिज्म ढंग से आती है, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ढंग से आता है, रिएजेंट के फंक्शंस आपको याद है, कौन सा रिएजेंट क्या करता है, तो ऑर्गेनिक बहुत ज्यादा इजी हो जा, हो जाती है। जैसा मैंने सभी क्वेश्चन को सोल्व किया है। आप इस Solution को देखें और इससे ये आइडिया लगाएं कि कहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ रहे हैं। आप देखना कपलिंग रिएक्शन और एनिलीन और फिनोल की एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है, तो सभी होपफुली अच्छे से सभी को समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, इनऑर्गेनिक के लेक्चर से बात करेंगे, इनऑर्गेनिक और फिजिकल केमिस्ट्री के पेपर की हम बात करेंगे। ठीक है, थैंक यू।